पर एक मस्खरा और भांड।
देख लो।
अपने आप को जो भी समझ ले दूसरा हमें चूतिया ही समझता है।
यार मैं जब पहली दफ़ा डेट पे गया हूँ जिस लड़की से मैं प्यार करता था उससे मेरी शादी हुई तो तब था ये। तो मैंने कहा मैं जैसा हूँ वैसे ही जाऊँगा सामने।
उसने लड़की ने
ऐसा ही हूँ मैं दो ये भी निकले मैं उनसे एक दो दफ़ा मिला हूँ मैं।
अगर आ, काला कोला लगाते हैं या स्प्रे करते हैं काले बाल?
स्प्रे वाले तो कूल है ना थोड़े से।
तो मज़ा आता होगा ना।
नहीं तकिया मैं रख रहा हूँ उनको कैसे मज़ा आ रहा लेकिन ये भी है कि
हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to another episode of the Pakistan Experience and before podcast हम स्टार्ट करें मैं आपको फिर से रिमाइंड करा दूं कि कराची में millions of people are affected by floods. Please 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 जिसको डोनेट कर सकते हैं जितना डोनेट कर सकते हैं करें। हम भी एक ऑर्गेनाइजेशन का नीचे लिख देंगे। अगर आपको podcast अच्छी लग रही है तो उसको सपोर्ट करें। और podcast कैसे नहीं अच्छी लगेगी? क्योंकि मेरे फेवरेट कॉमिक अक्सर लोगों से पूछा जाता है आपके फेवरेट कॉमिक कौन है? ये आपके कॉमिक्स का फेवरेट कॉमिक है। मेरा भी अली अब्दुल्ला का भी बच्चोदा नंबर वन <laughs> Pakistan का मिस्टर Mustafa Chaudhary. कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ आप बताएँ। मैं एक दफ़ा एक जगह गया था तो वो मुझे कह रहा था कि लोग जो हैं वो बच्चों होते हैं तुम आसमानी बच्चों हो।
इतने प्यार।
<laughs> मुझे आपकी बातों से ये याद आ गया।
किसी ने मुझसे पूछा Mustafa को क्या, ये बड़ा समीना पीरज़ादा वाला सवाल है, क्या Mustafa को लगता है वो अंडररेटेड हैं?
आ, मैंने अच्छा ये भी होता है ना सीरियस हो जाए तो यहाँ खुजाना लाजमी फ़र्ज़ है ये।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
दरअसल मैंने इस बारे में कभी सोचा नहीं।
मैं अपने आप को रेट नहीं करता
यार बस पता नहीं काफ़ी लोग बोलते हैं वैसे ये। ये बोलते हैं और लिखते भी हैं ट्विटर वगैरह पे मैं देखता हूँ तो वो कहते हैं कि अंडर रेटेड है। कभी कभी लगता भी है कभी नहीं भी लगता।
नहीं। बट अगर सीरियसली हम अगर डिस्कस करें, हमें रिसेंट भी हमारे एक एक्सपीरियंस हुए कि बहुत अच्छा, बहुत मज़ा था, नरम था कि एक अदाकार अपने आप को शाहकार समझता है पर एक मस्खरा और भांड अपने आप को जो भी समझ ले दूसरा हमें चूतिया ही समझता है।
<laughs> कैसा था वो? <laughs> मज़ा आया वो। देख लो। यार लेकिन ये एक क्राउड है आपने देख ही लिया।
बिल्कुल देखा हमने,
उन्होंने कहा है कि किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाना हमने। ये अच्छी बात है। पेट के कीड़े हों ठीक है वो हो छिपकली हाँ वो तो वो तो दो मुँह का है।
पेट से थोड़े नीचे चले जाएं कीड़े। हाँ।
वो तो कभी मर भी नहीं रहा। उसके लिए चाहे आप जिस मर्ज़ी चीज़ का इस्तंजा कर लें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लोगों ने अपना काना बचा के रखा है।
<laughs> बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो एक है तो हमें भी मेरे ख्याल में सोचना चाहिए मैं किसी चीज़ को हार्म नहीं कर सकता। सॉरी
क्या कभी दिल को हार्म पहुंचा है Mustafa?
बहुत अच्छा वो अच्छा करें लेकिन उन्होंने एक दफ़ा एक सवाल ये भी पूछा था कभी दरख्त पे चढ़े हो? क्यों?
कोड होगा।
<laughs> ये भी हो सकता है।
ये भी हो सकता है। हमें तो आजकल पता चला है ना कि कौन किन किन दरख्तों पे चढ़ चुका है।
ओ हो हो कहीं कई लोग तो फॉरेस्ट जला भी देते हैं।
फॉरेस्ट्री में महारत रखते हैं लोग। हाँ बिलियन ट्री बिलियन बिलियन बिलियन
हाँ देखें। और उन्होंने कहा ना होगा सांप ना टूटेगी लाठी और ना हो ना निकलेंगे डंडे।
Pakistan में ये तो मसला है।
क्योंकि डंडा किससे बन रहा है देखें आप।
Pakistan में मसला ये है Mustafa भाई।
डंडा बन रहा है लकड़ी से।
Mustafa भाई मसला ये है।
हाँ क्या?
लाठी टूट जाती है Pakistan में।
यार ये तो है।
तो वो एंगल जो है ना वो गलत।
इसीलिए मिर्चें लगा रहे हैं लाठी पे।
लोग लाठियाँ लेके फिर रहे हैं कि करें क्या इसका?
ऐसा ही है।
मिल नहीं रहा कोई।
हाँ पार्किंग के लिए जगह नहीं मिली लाठी की। जिसको जहाँ लाठी मिल रही हो रख रहा है। मतलब ये है लाठी लाठी में है बस।
बहुत मसले हैं ये। और वो लाठी पार्क भी करें तो कोई आ जाता है बीस रुपए की टिकट लेने।
बिल्कुल ऐसा ही है।
हर जगह ये लोग पहुँचे हुए
ये हर जगह है ये आप दुनिया में कहीं पे भी जाएंगे वहाँ पार्किंग के लिए पहुँच जाएंगे।
अभी वो मार्स भेजा उसने इलॉन मस्क ने। आ गया टोपी में बोस पार्किंग।
<laughs> आप अच्छा वो बात नहीं कर रहा वो डायरेक्ट टिकट दे रहा आपको।
बोस। पान है ना वो।
उसके बाद हाँ वो कहाँ एक दफ़ा एक बंदा बता रहा था ना कि एक बंदा गया है तो वो किसी का पूछ रहा था तो वो अगले के मुंह में पान था उसने कहा I don't give a flying fuck to you man.
भाई डिसीज़न है।
तो उसने ये किया वो कहाँ गया यार वो कब आएगा ज़ाया करवा दिया। कह रहा है ज़ाया करवा दिया यार तुमने।
पान का ज़ाया हुआ।
बैंक में जमा कराना था उसने।
<laughs> हमें किसी ने खबर दी है कि आपको 2004 में उठा लिया गया था।
कि सर हमें बिल्कुल अगवा कर लिया गया था।
वाकई?
और हाँ जी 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 बिल्कुल ऐसे ही था। वो एक डिस्प्यूट टाइप हो गया था कुछ एक।
रियली?
हाँ अब तो हम <laughs> उस वर्जन को सपोर्ट करते हैं।
अब खोल के बोल सकते हैं।
<laughs> आ, हाँ तो ये हुआ था बिल्कुल हुआ था।
वाकई? पार्टी ने उठाया था।
आ, नहीं वो कुछ ऐसे ही सिविलियन टाइप लोग थे। और आ, कुछ एक आध वो पुलिस ऑफिसर और वो इस तरह से कुछ चक्कर था।
तो मसला डिस्प्यूट था क्या?
यार वो था कुछ कुछ नहीं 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 ऐसा नहीं है।
कुछ कह दिया था ऐसा वैसा?
वो बस वो अचानक से हुआ। <laughs> पहले से तैयारी नहीं थी।
महसूस भी नहीं हुआ।
<laughs> हाँ, तैयारी नहीं थी। और ये अच्छा है कि उस दौर में मिर्ची वाले डंडों का फैशन नहीं था।
अचानक से जब होता है। हाँ बट जो चीज़ अचानक से वो दर्द तो होता है।
<laughs> वो बात। नहीं वो ऐसे ही हुआ था बिल्कुल वो एक फड्डा वड्डा टाइप हो गया था गेम। तो उस चक्कर का था वो मामला। और वो उस ज़माने के अंदर जो है एक शिफ्टिंग आ रही थी नैरेटिव वर्जन की तो वो वो भी उसमें काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व थी। लेकिन खैर अब वो माजी का किस्सा हो गया।
पुरानी बातें होंगी। उसको याद रखने के लिए Mustafa भाई आज भी अपने पीछे डंडा रखते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
सबको पता हो।
मेरे तो ऊपर उन्होंने पूरा वो कवर भी किया था वो मास्क भी एक पहनाया था। तो मुझे अपने आप थोड़ी थोड़ी देर ही देर तक मुझे लगा कि मैं कोई बहुत बड़ा टेररिस्ट हूँ।
ग्वांटानामो बे वाला। वाकई?
हाँ हाँ ऐसे ही आंखों पे पट्टी है।
पानी वानी फेंका?
नहीं नहीं वो मतलब वो मिस यूज़ ऑफ पावर वाला चक्कर था वो।
वाटर बोर्ड शोटर बोर्ड कुछ?
वो थे कोई एक एसपी, वो उनको भी नहीं पता था असल में।
फिर आपने कुछ किया, बदला बदला लिया?
तो वो जब उन्होंने देखा तो वो फिर डर गए।
उन्होंने जब पट्टी जब उतार, अरे mustafa भाई आप शिट यार,
हाँ यार वो ऐसे ही हुआ, बिल्कुल यही हुआ, बिल्कुल यही हुआ। और वो उन्होंने कहा कि नाश्ता कर लें और सिगरेट पी लें और हमें पता नहीं था और गलती हो गई और ये और ये उठना नहीं चाहिए मामला और इस तरह की वो जो बीच का मामला तय हुआ, तो वो हमें तो पता ही नहीं था। वो उसके बाद काफ़ी बड़ा इशू बन गया था वो काफ़ी हवालों से। तो उसमें एक
जौहर के लड़ जौहर के लड़कों में आज तक मशहूर है ये।
हाँ हाँ है, है बिल्कुल। जौहरियन तो आपको पता नहीं छोड़
क्या कह रहे थे उसमें एक?
वो थे एक पुलिस ऑफिसर था, वो इन्वॉल्व था उसमें, उसको भी नहीं पता था। तो वो बाद में फिर यही हुआ कि यार हम समझे कि वो फ़लाँ है और दिमाग है, हमें ये नहीं पता था ये है, इस तरह का कुछ चक्कर हो गया था। और वो पर्सनल एक वो नहीं होता एक पावर इस्तेमाल करने का, मेरे कज़न है मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वो वाला चक्कर था।
तो छोटे लेवल का डिस्प्यूट ही था इस तरह या कोई कोई गवर्नमेंट ववर्नमेंट का मसला, और किसी ने बोला उठा लो उसको,
हाँ कोई इतना बड़ा नहीं था, नहीं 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 वो नहीं था। उसको तो उसको तो देख ही लेते हम बड़े जानवर <laughs> उसको देख रहे थे जाइंट को, हमें क्या पता था छिपकली काट जावेगी।
अपने ही धोखा देते हैं।
ऐसे ही ऐसे ही।
तो क्या यही वजह बनी मीडिया मीडिया सुनी बट चैनल छोड़ने की?
हाँ आ, उसमें एक चैनल छोड़ने वाला भी इशू था, वो करेंगे, डिस्कस करेंगे, मेरे ख्याल में इधर नहीं करना चाहिए।
हाँ वही ना। अच्छा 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 हाँ
<laughs> बिल्कुल ऐसे ही उसमें वो काफ़ी हद तक था, वो बात थी।
अच्छा, उसी का बदला लिया जा रहा था।
अब हाँ हाँ वो बाद में फिर वो साहब मुझे एक एयरपोर्ट पे मिले भी थे, उन्होंने कहा यार गलती हो गई और एक्स वाई जेड और जो भी, मैंने कहा यार छोड़ छोड़ दें, बचपना था।
अच्छा अच्छा अच्छा। बट देखिए यार, अपनी टीम अगर एक दो गोल मारे फिर तीन चार गोल खाए तो इतना दुख नहीं होता, खुद भी तो मारे हैं ना गोल हमने।
हाँ बहुत मारे।
हाँ तो
<laughs> मार ही रहे हैं गोल।
तो
<laughs> इसमें क्या
ज़िंदगी हमारी गोल गोल चल रही है। किसी ने आपसे ये भी पूछा है कि अगर आप इमरान खान के सपोर्टर होते तो आज आप इतने फेमस होते, तो क्यों आपको अपनी रोज़ी रोटी से नफ़रत है?
यार, ये है नहीं। फिर मैंने उसको देख लिया मीना मलिक को, मैंने कहा नहीं ये वाला नहीं होना।
पहले नहीं देखा था आपने?
<laughs> बहुत करीब से देखा हुआ मैंने उसको।
अच्छा,
तो वो आ, यार वो है
ये इन्होंने इसी इसी पेंसिल से वो टैटू बनाया था <laughs> वो जो क्या हाथ में आप ये पेंसिल यहाँ रखते हैं, जैसे ही इनको कोई नज़र आए ये यहाँ बिल्कुल, और नीचे आप जूम इन करें वो साइन भी क्या हुआ है एमसी।
टैटू आ जाओ। अच्छा शुरू में हम सारे ज़ाहिर है उसी दौर के हैं जब वो इमरान भाई बन रहे थे, सियासत में आ रहे थे, तो हमें भी ये लगता था कि सारे चोर उचक्के ठग हैं।
हाँ एक दफ़ा तो सबको इश्क हुआ है,
हाँ तो वो ऐसा था, बिल्कुल था। तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता आंखें खुली कि नहीं यार ऐसा नहीं है, दूसरों को बहुत ज़्यादा गंदा किया गया है बग़ैर किसी वजह के, ताकि तीसरे को प्रमोट किया जाए, और वो आपके सामने है कि क्या हुआ है।
बिल्कुल ऐसे ही। ये वो नहीं, कॉलेज की एक लड़की होती है जो सब पटाना चाहते हैं, लेकिन जो पटाता है वो बेजार आ जाता है।
हम्म यार ये <laughs> भी बड़ा मसला है।
<laughs> ये है खान साहब कि बंदा सोचता है यार इतनी प्यारी लड़की,
<laughs> हाँ हाँ वो आपके साथ भी बैठी होगी, कहीं और देख रही होती है वो वो लड़की भी ऐसी होती है।
ये हर लड़ ये हर लड़का इसको छोड़ क्यों रहा है?
हाँ
फिर जब आपकी बारी आती है तो आपको समझ में आता है अच्छा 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 ये ये थेरेपिस्ट का बिल मैं नहीं अफोर्ड कर सकता।
कि नहीं यार, ये लौट ये लड़की ठीक नहीं है। <laughs> ऐसे, वाह वाह।
बर्गर जोक आया ना, बर्गर जोक देखें ना आप आज वीज़ा लगा के हमारे पास आए हैं तो आपको हम इम्पोर्टेड
यार, ऐसा वैसा ऐसा वैसा। यार बिल्कुल, मैं बहुत दूर, लेकिन मुझे अब पाँच साल का उन्होंने दे दिया है।
अच्छा मल्टीपल एंट्री।
हाँ हाँ क्योंकि वो भाई भाई यहाँ रहते हैं ना, उन्होंने स्पॉन्सर कर दिया था। <laughs> ये भी तो है।
ये आपका ये आपका मसला सॉल्व हुआ कि अब जवानी में जब आप आते हैं रोकते हैं अरे mustafa भाई या पुलिस नहीं हो गया?
ये हुआ ये हुआ है, ये होता है, बहुत दफ़ा हुआ है, होता है, बिल्कुल होता है।
कोई चालान वालान नहीं इजी
बल्कि मेरे साथ ये भी हुआ था कि वो एटीएम में गया मैं सुबह सुबह मशीन में, तो उसकी जो वो वो होता है कॉर्डलेस होता है, वो जो भी फ़ोन वोन होता है वो बज रहा था। <laughs> मैंने मिस्टर बीन वाला सीन हो गया वो। मैंने कहा ये क्या है? मैंने उठाया तो वो बंदा कैमरे से देख रहा था, आपको कोई इशू तो नहीं है? मैंने कहा नहीं कोई इशू नहीं है। कह रहा आप वही हैं? <laughs> मैंने कहा जी। <laughs> असल बात ये थी।
तो ये जो लोग
कह रहे यार आप यहीं रहते हैं? मैंने कहा जी मैं यहीं रहता हूँ। कह रहे अच्छा मैंने आपको देखा तो मैंने कहा कि मैं आपसे बात करूँ। मैंने कहा यार ये अच्छा, हाँ वो कहीं कैमरे में उसने देख लिया और वहीं से कॉल खड़का दी उसने।
इतना फारिग चल रहा था वो रात को। तो ये जो लोग एटीएम जाके अपनी शलवार सीधी करते हैं ये ना करें।
कभी ना करें क्योंकि वहाँ कैमरा लगा होता है।
और वो फ़ोन करते थे आप कुछ ऐसा वैसा तो नहीं कर रहे थे उस एटीएम के अंदर?
हाँ वो फ़ोन भी कर देते, देख भी लेंगे। वो मैं इत्तेफाक से ऐसा कुछ नहीं कर रहा था।
<laughs> उस दिन।
हाँ
वरना तो
वरना मुझे पता है किस दिन कैमरा जो है ना उस पर बंदा नहीं होगा, क्योंकि वो भी तो होता है ना ड्यूटी चेंज हो रही है, उस पर कर लो आप।
<laughs> यूँ आप हम्म स्विच पर।
हाँ ऐसे ही है।
कभी पकड़े हैं कुछ ऐसी हरकत करते हुए आप?
तो कौन नहीं, हरकत ऐसी जगह करो कि पकड़ा ही ना दो। <laughs> ये तो पहला थंब रूल है ना। नहीं वैसे ऐसा कभी नहीं हुआ, क्योंकि ऐसा, हाँ ऐसा आप तो आप बहुत बड़े गेमर हैं आप।
अच्छा मेरे साथ मेरे मेरे साथ काफ़ी मैं मैं बचपन में पुलिस बचपन में पुलिस मुझे मेरे पास नहीं थे ना।
<laughs>
मेरे पास तेरह डी घर वर नहीं थे तो मैं काफ़ी पुलिस ने एक बार स्कूल के बाहर रोक दिया मुझे।
वाह वाह वाह। अच्छा तो वो माल बरामद हुआ?
नहीं वो कार्रवाई के बिल्कुल बीच में ही उन्होंने <laughs> तो उन्होंने दरवाज़ा खोला तो हम मूवी के बीच में इंटरमिशन चल रहा था।
ओ यार ये गलत है, ये गलत, सही। तो बजाय ये कि वो पूरा मामला देखते उन्होंने बीच में रोक दिया, नो बॉल।
हाँ। नहीं उन्होंने देख अच्छा तो मैंने यही किया ना अब ज़ाहिर बात है आप बिज़ी हैं तो उन्होंने दरवाज़ा खोला मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया।
हम्म
<laughs> उन्होंने वापस खोला मैंने वापस बंद कर दिया।
लो,
उन्होंने तीसरी दफ़ा खोला मैंने बोला यार
ये पूरा वो टाइम था जिसमें आप कपड़े पहन सकते थे।
यही मैंने बोला प्लीज़। फिर मैं बाहर आया बोलते हैं आपको शर्म नहीं आती स्कूल है।
अच्छा
मैंने बोला जी मैं भी क्लास ही पढ़ा रहा हूँ।
वाह वाह, सर प्रैक्टिकल कर रहा था।
<laughs> बायो की क्लास चल रहे तो आपको शर्म नहीं आती आप लोगों को?
पढ़ा रहे हैं किसी को आप लोग डिस्टर्ब करने आ जाते हैं। वाह वाह, नहीं नेट में पढ़ना ज़रूरी है।
पैसे वैसे लिए उन्होंने। बट ये मेरे साथ बहुत हो चुका है माशाल्लाह।
ये ये है, ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। और पहले जो है ये ख़बरें भी आती थी, हिलती गाड़ी से जोड़ा गिरफ्तार, ये तो बहुत आती
ये वकार ज़का टाइप लोग छापे भी मारते थे इधर क्रीक क्लब के साथ। ये टीवी शोज़ बनते थे ये देखें गाड़ी हिल रही है और फिर छापे मारे
हम्म अच्छा अच्छा ये मैंने नहीं देखी, ये तो बड़ा अजीब सा है यार। जो गाड़ी हिल रही है उसे हिलने दो यार।
और क्या है?
<laughs> क्या मसला है यार? थोड़ी देर बाद चले जाना जब वो हिलना रुक जाए।
मतलब यार अचीवमेंट होनी चाहिए।
फिर जाके बता दोगे यार आपकी गाड़ी हिल रही थी।
बट देखें ना हम हम अपना टैलेंट नहीं अप्रिशिएट करते।
एक तो टैलेंट का मसला है, दूसरे जगह का मसला है।
बट आप देखें ना एक लौंडा जौहर से सीएनजी मेहरान चला के आया डिफेंस की बच्ची उठाई उसको लेकर गया।
हम्म। हाँ ये भी एक टैलेंट है।
हमें चाहिए हम टैलेंट माने और हम देखो हम उस पर छापे मार रहे हैं।
हाँ सही। देखो यार, ये बहुत ज़्यादा हो गया ये।
कितने बगैरत लोग हैं यार। शरीफ वो है जिसको मौका नहीं मिला।
आपने सबसे अच्छा काम ये किया, आपने जगह ले ली है। अब अब कुछ नहीं होता, अब कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता।
podcast तो बहाना है बॉस।
हाँ भाईजान, सब कुछ है, किचन यहाँ पर है, सब है, ये तो एक स्टूडियो है।
आपको भी आज हम
नहीं नहीं, आप इतने अमीर आदमी हैं, मैंने आपका इतना बड़ा ये अपार्टमेंट देखा है, और आप क्या बिल्कुल लेकर आया है।
किचन का क्या काम है mustafa भाई? आपको नीचे से जो शोफर लेकर आया है मेरा लिमोजीन हमने भेजी।
मैं
लोगों को पता नहीं कि ये बोलते हैं आप गेस्ट इतना कैसे लाते हैं।
आज अच्छा मैं जब आ रहा था, मैंने बोला भाई वो गयास के पास जाना, तो उन्होंने कहा कि भाई वो आप पहले बंदे हो जो जा रहे हो ना, बंदियाँ जाती हैं यहाँ से।
पाँच लाख का चेक जाता है।
<laughs> कह रहे हैं आप ही की तरह का एक सख्त मुँह भी यहाँ से उतरा है, <laughs> पराचा पराचा उतरा है। तो वो उनको बहुत हैरत हुई है, <laughs> इस पे छापा ना पड़ जाए कि बंदा क्यों आया। <laughs> यार वो साहब के घर में तो पहली दफा। <laughs> वाह यार।
मरवाएंगे mustafa भाई, खुद भी मरेंगे, ईदी अमीन हो जाएगा हमारे साथ <laughs> आज इसके बाद। किस तरह आपने शुरू किया अपना comedy? क्या आप मतलब बचपन से आप कर रहे थे, फिर आपने सोचा कि यार पैसे क्यों ना मिल जाए इससे?
यार ये नहीं पता था इससे इतने पैसे मिलते हैं।
मिलते हैं, वाकई मिलते हैं।
और हम तो ये पूरा ग्रुप ही ऑलमोस्ट हमारा ऐसा था दोस्तों का। तो वो murtaza जो है, आपकी शायद मुलाकात एक दफ़ा हुई है जिब्रान के घर पे, खालिद भट्ट।
नहीं अच्छा नहीं, तब आप तब आपने मुझे कैंसिल किया हुआ था। तब आपने मुझे हाँ हाँ तब आपने मुझे फ़ोन खोल के फॉलो किया उसी वक्त।
नहीं वहाँ हमारी गप लगी है यार, आप आपको याद नहीं हो। नहीं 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 है उसी वक्त किया था।
हाँ
अच्छा ठीक है, चलो खैर हो जाता है, कोई मसला नहीं।
चलो गलतियाँ हो जाती है।
हाँ तो वो बेसिकली उसका आइडिया था, वो थोड़ा एक उस तरह का बंदा है जो है नहीं एक कि यार आइडिया वाला जो एक बंदा होता है उस तरह।
वो आपके ग्रुप का अनवर मकसूद है
अनवर मकसूद वो है, और वो भी अनवर की तरह मतलब बहुत ग्रे में आ रहा है
और उसने आपको गलत बहकाया।
अनवर भाई। तो उसने कहा कि भाई ये जो तुम काम कर रहे हो ना, इस काम के पैसे होते हैं, तो इस इस तरीके से करेंगे। खैर पॉलिटिकल इतना ना सेंस था ना उसकी अवेयरनेस थी, वो उसी ने बोला कि पॉलिटिकल सटायर करना चाहिए हमें, उसका रूम है इस मुल्क में।
आपने बोला ये क्या होता है? <laughs> आपने बोला ये कहाँ से मिलता है?
हाँ मैंने ये एग्जैक्टली, तो पहले तो मैं बड़ा देर तक ये समझता रहा कि है क्या, फिर हाँ तन तंज़ मिज़ाह से भरपूर प्रोग्राम
आपने बोला ये शैम्पू नया, बस नया शैम्पू आया है मार्केट में, सेठेज।
ऐसे ही है। फिर उसने कहा कि वो पूरा फॉर्मेट बनाया कि ये होगा, न्यूज़ होगी, फलां होगा, ये होगा, तो उसको लिखना है। तो वो लिखा फिर, तो उसने चेक भी किया, उसको अच्छा लगा। तो इस तरह से वो पहली जो एपिसोड थी वो हुई।
तो वो ऑलरेडी
और उसके बाद मुझे एक बंदा मिला, और उसने जो है वो मुझे कहा कि मैंने तो आपको टीवी में देखा हुआ, मैं ये हो गया कि शिट यार हमने तो एक कमरे में किया था, इसने कहाँ से देख लिया? मैंने कहा ये क्या क्या
वो वो दू, वो दूसरी वाली mustafa भाई।
उस ज़माने में नहीं हो रही थी लीक, यही तो कह रहा हूँ मैं।
हाँ।
<laughs> फिर कैसे देख लिया उसने अंदाज़ा?
अब आपको पता अब आपको पता चला ये नाम कैसे पड़ा। 4 man show, चार बंदे लगाए हुए थे।
हाँ अच्छा वो ऐसा था कि वो आ, आज टीवी पे जब हमारा वो चलता था 4 man show, तो यूँ लगता है गाली है वो 4 man show <laughs> ये वाला आ रहा था।
हम्म।
तो वो फिर
नाम किस तरह इस तरह हुआ कि आपने बोला एक से एक मर्द से तो नहीं काम कर,
यार वो ये तो मेरा आइडिया नहीं था, ये उसी का था। <laughs> और उसने कहा कि भाई ये चार बंदों का शो है, इसका नाम 4 man show है। तो इस तरह से वो 4 man show जो
तब भी आपको यकीन था कि हमारे शो में कोई औरत तो नहीं आएगी।
लेडीज़ का तो सीन ही नहीं था, लेडीज़ खुद बनना था।
तो वो सिर्फ अपार्टमेंट में।
हाँ
<laughs> तो आपने so but how did you get on TV?
लेडीज़ बन,
Was you already a producer at Aaj या क्या?
वो था murtaza था।
अच्छा,
तो मैं तो एक सिविलियन था, मीडिया का आदमी नहीं था। <laughs> सिंपल लौंडा।
तो उसने पक, आपका दोस्त था वो पकड़ा कहाँ से आपको?
नहीं नहीं भाई भाई है वो।
अच्छा,
तो उसने कहा कि यार ये तुम जो कर रहे हो इसको अब हम टीवी पे करेंगे। और वो सीरियस था एक बंदा, और मैं हाँ मैं उसके साथ पंगे कर रहा था और उसकी चीज़ें पहन लेता था, शर्ट वर्ट ये वो इस तरह से बहुत कर रहा था मैं, bachodiyan.
आप बच्चे थे,
तो बहरहाल वो उसका था एक क्रिएटिव साइड थी उसकी, वो पढ़ वढ़ के भी आया था बाहर से, आला तालीम हासिल करके भी आया था इसके अंदर।
आप घर के निकम्मे थे।
तो हाँ मैं, मेरा तो वो था सिंपल बी काम, क्या आप क्या करेंगे, बी काम कर लेंगे यार। तो ऐसे ही था, कुछ पढ़ाई वढ़ाई का भी एक टाइम तक ठीक था, उसके बाद इतना नहीं था चक्कर। तो <laughs> यही सब चीज़ें थी ज़िंदगी में।
जब तक जब तक
हंसते बहुत थे लोगों को देख के हम बचपन से ही, और वो वाला हंसना नहीं होता कि वो अगला भी एम्बेरस हो जाए, और हंसी क्यों आ रही थी ये नहीं पता आज तक, बंदे को देख के हंस रहे बस
आप देखिए, मुझे सबसे अच्छे कॉमिक इसलिए रखते हैं क्योंकि आप, मुझे लगता है अपनी ज़िंदगी जो है ना वो in service of the joke जीते हैं। बड़े लोग, जितना मैं भी हूँ, मेरा भी ये मसला है, मैं बड़े थीसिस वीसिस लिखता हूँ comedy पर, थिएटर पर। आप मुझे सबसे अच्छे इसलिए लगते हैं क्योंकि आप बोलते हैं भाई जोक कहाँ है, <laughs> मैं वहाँ जा रहा हूँ, बाकी दुनिया बाढ़ में जाए, ये नहीं छोड़ना, ये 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 जाना है मैंने।
ऐसे ही। हाँ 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 ये ये करना है, ये अप्रोच चाहिए, यही अप्रोच चाहिए। यार आप यकीन करेंगे एक दफ़ा वो बीना भी साथ थी, उसके साथ एक शो कर रहे थे हम, तो एक बंदा आया तो उससे बात चल रही थी, तो लाइट पड़ रही थी पीछे से, तो ना उसके <laughs> नाक पे एक मस्सा था, मस्सा। तो वो जब यूं साइड पे हुआ ना तो लाइट की वजह से पता चला कि मस्से पे दो बाल निकले हुए थे उसके, <laughs> एक एक बड़ा और एक अच्छा।
यार
वो मैंने देखा ना, मुझे लगा एंटीना ही है यार। वो मैं इतना हंसा, मैंने उसको बता दिया वो गलती से बीना को, मैंने कहा इसके मस्से पे बाल। <laughs> तो वो ज़ाहिर है वाज़ेह हो रहे थे, वो इतने बड़े थे, वो काट के मेरे ख्याल में आना भूल गया था जल्दी में, सब कुछ रेडी था, वो भूल गया बाल काटना, वो वही पता चल गया। और वो इतने यार वो इतने वाज़ेह थे, वो इतने वाज़ेह थे कि क्या नाम है, जब उसको अगर वो ऑन एयर हुआ ना तब भी <laughs> नज़र आ रहे थे वो।
वहीं से आपने तोड़ के यहाँ लगा दिया।
तो वो मतलब अभी एक अजीब सी चीज़ है, इस पर हंसना नहीं चाहिए, लेकिन आ रही थी हंसी कि वो साइड में हो रहा तो मस्से से दो बाल निकल रहे ट्राइनो।
कॉकरोच बैठा हुआ है। <laughs> तो एंटीना लेकर। आपने उसको बता दिया तो उसका क्या रिएक्शन था वीना का कि ठीक है कैंची मंगवाई।
नहीं तो वो फिर हमने ज़ाहिर एंजॉय किया उसको। फिर उस बंदे को मैंने बताया भी, मैंने कहा आपकी एक मैंने चीज़ पकड़ी है, मतलब उस वक्त कैमरा बंद हो गया था, कहने लगा क्या, मैंने कहा मैंने पकड़ी नहीं है, नज़र आई है, मैं पकड़ सकता हूँ, ये दो ये दो जो आ रहे हैं ना, वो बड़ा ऐसा कह रहे हैं यार ये मेरे साथ बड़ा मसला कर रहे हैं ये कह रहा, और वो भी अगला ओन कर रहा था इस चीज़ को। उसने कहा कि यार मैं जब पहली दफ़ा डेट पे गया हूँ, जिस लड़की से मैं प्यार करता था उससे मेरी शादी हुई तो तब था ये, तो मैंने कहा मैं जैसा हूँ वैसे ही जाऊँगा सामने, ऐसा ही हूँ मैं, दो ये भी निकले मैं।
उसने लड़की ने अगर मुझसे चाहती हो तो इसके साथ कबूल करो मरियम।
यार तो इस तरह का सीन था।
और
तो मैं कह रहा हूँ कि वो कोई भी चीज़ हो सकती है हंसने के लिए, ये तो चलो फिर भी <laughs> मामला हंसने का था, तो वो कोई भी ऐसी एक चीज़ हो सकती है जो आपको पसंद आ रही हो और उस पर आप इंजॉय करते हो।
हंसते हंसते आप इसी तरह ज़िंदगी गुजार लीजिए।
बिल्कुल यही है, यही है, वरना तो वरना आप देखें हर, और आप देखें <laughs> मतलब कोई देखते हैं लाश भी एक वही है सीन कि एक आदमी पड़ा हुआ है, अभी देखें कितनी मज़ाहिया बात है कि ये, ये चल रहा था अभी तो, अभी तो चल रहा था ये।
नाराज़?
<laughs> इसको क्या हुआ लेटा हुआ। ये नहीं कि ये एक पर्सपेक्टिव है, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा ही है या हम सब ऐसे ही हैं, तो लोग इस तरह भी हैं जो बिल्कुल ऐसे एब्सर्डिज्म को देखते हैं लोग, तो वो इसी
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ चीज़ें हो जाती हैं। मेरे दोस्त के दोस्त के चाचे चाचा का फ्यूनरल था, वो फिसला, वो कब्र में गिर गया। अब देखें ना, वो सब बैठे हैं, कब्र <laughs> खोदी है हमने किसी और के, और बंदा कह रहा है।
अब देखें ना ये, और बंदा गिरा हुआ है
अब ऐसी सिचुएशन बंदा क्या करे, सब हंसना शुरू हो गया।
यार, देखिए आप, और उसकी फट गई होगी, उसको नीचे से कैसे लग रहा होगा ना, ऊपर से, अच्छा <laughs> तू चाहिए ही नहीं
<laughs> नहीं, हमने फिर मिट्टी डाल दी, हमने मिट्टी डाल दी। बोला जब अल्लाह ने चुन लिया कि भाई ये
यार। वो कोई बता रहा था कि किसी के मामू वगैरह की डेथ हुई तो वो लड़के लड़के थे, तो जैसी वो कब्र वाला सीन हुआ, अब मुर्दा रखा है तो यूँ रखते हुए ना उसकी जेब में चर्च थी, वो गिर गई कब्र।
हम्म,
उसके बाद बहाने से बहाने से उठाई गई है वो, समझ रहे हैं आप, मुद्दा ही नीचे गिर गया, गोल रोल होता वो टक। ये नहीं वो निकाल निकाली, उन्होंने कहा कि अरे अरे भाई ये क्या गिर गया है, कंकर हटाओ कंकर हटाओ उस पर।
उन्होंने वो दफन कर दी। फिर उसके बाद उन्होंने नहीं, उन्होंने मसला हो जाता, वरना अफवाह फैलानी पड़ती कि नीचे कब्र से आवाज़ आ रही है, वापस खोदो।
हाँ
रात को जाके कि यार वो ज़िंदा है, खोदो चर्स वर्स निकालने के लिए।
तो ऐसा ऐसा एक बंदे ने बताया कि ऐसा हुआ था।
लेकिन इस तरह की खबरें जो हैं वो आम नहीं होती लोगों को।
आम नहीं होती वो, लेकिन <laughs> ऐसे ही हो जाती हैं आम, सीना बसीना चलती हैं वो स्टोरीज।
जब कल्चर हमारा ये है, लोग हमारे सारे ये हैं, आपको लगता है ये रिसेंट फिनोमेना है कि लोग ज़रा जोक्स को ही बुरा समझना शुरू हो गए हैं?
कि जी चीज़ ही बुरी है या हमेशा से था और
यार एक तो एक तो वर्ल्ड वाइड एक ऐसा देखें हाँ, सबके अंदर एक सेंसर होता है हमें पता होता है कि कौन सी चीज़ मजाक उड़ाने वाली है और कौन सी मजाक करने वाली है। वो जो अब जो आ गया ना वो बग़ैर कुछ सोचे समझे जो है ना जैसे वो हमने देखा ही एक्सपीरियंस ही किया है कि यार वो कीड़े नहीं मारने चाहिए और ये वो।
हाँ बिल्कुल।
अच्छी बात है ये कोई जानबूझ के कोई भी लाल बेग नहीं मारता लेकिन एक ऐसा <laughs> वर्जन नरेटिव आप बना ही नहीं सकते जो कि बिल्कुल एक लाइफ के ही अगेंस्ट हो ह्यूमन लाइफ के। तो हम तो अपने पर्सपेक्टिव से देखते हैं चीज़ें। तो इसी तरह ना बहुत सारी चीज़ें ऐसी आई हैं कि उसकी आ, हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा जो है ना वो बग़ैर जाने उसको सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं लोग। तो वो सबको पता है कि क्या चीज़ ठीक है क्या बुरी है कौन सी चीज़ कहाँ तक ठीक है कहाँ उसमें इश्यूज़ हैं जो नहीं होने चाहिए। तो हमारे यहाँ तो ये आ गया है। लेकिन मेरे ख्याल में यार ह्यूमर फिर तो ख़त्म हो जाएगा ये तो वैसे ही आई थिंक आप मुझसे ज़्यादा अवेयर हैं कि वर्ल्ड वाइड ही ये बात हो रही है कि आप जितना इज़म्स को लाते रहेंगे तो वो तो फिर ह्यूमर तो ख़त्म हो जाएगा।
आई थिंक वर्ल्ड वाइड एक अलग कॉन्वर्जेशन हो रही है ना। हमारे यहाँ तो चलें कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं सीक्रेट काउज जिनको कहा जाता है।
हम्म।
शायद वो ख़ुद को इतनी रिडिकुलस लगती हैं तो वो कहती हैं आप इनको रिडिक्यूल नहीं कर सकते क्योंकि उनको पता है कि शीशे के घरों में वो रह रहे हैं कंकरियाँ भी मारोगे तो टूट जाएंगे।
हाँ सही। हाँ भाई शीशे की जो जिसका घर शीशे का होता है ना वो बेसमेंट में कपड़े चेंज करता है। ज़ाहिर है तो पता चल जाएगा।
मजबूरी है ना हाँ।
हाँ।
डबल एप्पलमेंट शीशे का घर वो लोग बनाकर बेसमेंट में या एटीएम में।
लेकिन वो भी करने का एक तरीका है अगर आपको बुरा लगता है कि हाँ
हम तो कर लेते हैं। <laughs> लेकिन दूसरे का ये कहना बजा नहीं है ना कि नहीं आप नहीं हमारा नहीं मजाक उड़ा सकते आप।
हाँ
क्यों भाई?
ऐसा ही है। क्योंकि उसके फिर वो दूसरे दीगर नताइज जो है ना वो बड़े
अच्छा वो भी कहते हैं उड़ा आप सकते हैं। उसके बाद हम जो उड़ाएंगे।
नहीं मेरे ख्याल में ऐसा मजाक करना चाहिए बुरा ना लगे जो और वो ठीक भी हो ठीक भी हो।
ये कौन सा मजाक होता है mustafa भाई?
मतलब होता है ये ऐसा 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 हो सकता है मतलब
ये ऐसे मजाक जो किसी को बुरे ना लगे।
मतलब एक funny वे में एक हल्का फुल्का कर दें आप खैर है कोई मसला नहीं।
आप अगर वो वो जो है
हाँ उसको बुरी नहीं लगी ये बात उसने ओन किया ना फिर।
बट लग तो सकती थी ना लग तो सकती थी।
हाँ उसको लग सकती थी बिल्कुल लेकिन अब मैं उसको अगर डायरेक्ट बोलता रे तेरे तो ये नाक पे ये तो तब मसला होता। तो इसी तरह जो आप कह रहे हैं ना वो उनका एक तरीक़ाकार है और वो हमने ऐसा अपने शोज़ में किया भी है और वो देखते भी हैं तो वो आ, मतलब उसमें यही फ़र्क है।
क्या बात। आई थिंक mustafa भाई ये स्टैंडर्ड तो नहीं हो सकता ना कि किसी को ऑफेंड ना करे। ऑफेंड तो करेगी। अब आप, आप
हम्म हम्म उनको तो कर रही है।
देखो ठीक है बट वो सबको ऑफेंड कर रही है। बट क्या वो comedy नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो ऑफेंड कर रही है? नहीं भाई।
होनी चाहिए बिल्कुल होनी
बिल्कुल होनी चाहिए ना कि अगर एक पॉलिटिकल लीडर हैं वो भले बिलावल भुट्टो हों शहबाज शरीफ हो इमरान खान हो अगर वो स्टूपिड बात करते हैं।
हम्म। नहीं नहीं बिलावल को बोल दिया उन्होंने और जो नहीं बोलना चाहिए था अभी देखें समी इब्राहिम जैसे एक आदमी ने अमेरिकन नेशनल जो है उसने किस तरह की ज़बान इस्तेमाल की है। इस तरह की तो कोई बदतमीज़ी नहीं हो रही या इस तरह की कोई बात नहीं हो रही है जो भी हो रही है पॉलिटिकल कमेंट्री हो रही है जो भी क्रिटिसाइज़ करता है वो सब पे किया है।
हम्म।
वो ये पहले तो नहीं है इससे पहले भी करते रहे लोग।
तो ये थोड़े इनके फॉलोअर्स जो है ना वो कल्ट का जो हिस्सा है सॉरी मैं कह दूँ उनका ये है मसला बेचारों का।
बट मैं वही समझा रहा हूँ आप मतलब मैं समझा के सकता हूँ आपको मैं कह रहा हूँ आपको। हाँ।
मुझे कौन होता है समझाने वाला? मैं इमरान खान हूँ।
<laughs>
मैं सब जानता हूँ।
देखो उनका हिसाब भी होगा तो देखो मेरी बात सुनो।
हाँ।
देखिए ओ मुझसे बेहतर सवाब आपके जो ओ गुनाह को मुझसे बेहतर कौन जानता है?
ऐसे यार वो ये है मसला बेचारा।
मेरे ख्याल से वो एंड में शै, शैतान भी उनको मिल गया मेरी बात सुनो।
असल
जहन्नुम को मुझसे बेहतर कौन जानता है? हम्म,
<laughs> यार ज़बरदस्त।
हम्म,
तो वो कहानी यही है कि यार वो बेचारे जो हैं वो अब हमारे सराउंडिंग में भी आप देख लें आपके भी होंगे ज़ाहिर ऑब्वियसली ये तो हर जगह पाए जाते हैं।
हाँ।
तो उसमें भी ना कैटेगरी है कुछ हठधर्मी में आ गए वो देख भी रहेंगे लेकिन अब उन्होंने स्टांस ले लिए पीछे तो नहीं हट सकते।
फंस गए।
हाँ एक ये वाले भी हैं।
हाँ हाँ।
कुछ जो हैं वो आ, मतलब हाँ वो तो कह रहे हैं कि नहीं ठीक को ठीक और गलत को गलत को और ठीक इमरान ही है।
मुँह छुपाते फिरते हैं। हाँ।
तो वो मेरे भी दोस्त हैं ऐसे और वो अजीब अजीब मतलब कोई भी एक अच्छा वो वेव चलती है। ललन ने ये कहा था अब वो वहाँ से शुरू होती है फिर हर कोई उस पर लग जाता है। माओ ने ये कहा था और फलां ने ये किया था और देखो उसने ये कर दिया और फलां कर दिया और इस तरह नहीं होता।
और एक बार
आपको याद होगा कहा था कि पता नहीं तीन हज़ार के पंद्रह सौ ख़ानदान है उनको अगर हमने मार दिया लोगों को। ये भी एक आया था वो।
अच्छा।
हाँ वो क्या नाम था उसका? शाहरुख खान हर जगह गन लेके चला जाता था वो।
साहिर लोधी।
ये अपना पीटीआई वाला।
ओ फैसल वावडा।
हाँ उसने कहा था ना कि पता नहीं हाँ कि इतने एग्जैक्टली कह रहे कि इतने लोग हैं उनको अगर आप फांसी दे दें तो ठीक हो जाएगा।
वो जो जूता लेके पहुँच गया था किसी टीवी शो पे।
ये एक जो वर्जन नहीं होता एक जो तीन चार किताबें पढ़ लेता है एक आदमी वो भी फजूल सी ऑब्सलीट वर्जन से होते हैं। वो इसी तरह की बातें करते हैं कि इतने लोग उनको मार दो तो ये हो जाएगा और फलां और तबाही फेर दी है और ये हो गया और वह। तो ये भी ऐसे ही हैं इनमें से कुछ लोग।
बट वो जो जो आप बात कर रहे थे comedy की offence can not be the metric right कि अगर कोई ऑफेंड हो जाए ऐसी comedy ना करो जिससे कोई ऑफेंड ना हो। ये क्या comedy होती है?
एग्जैक्टली
ये तो आप हाथी चूंटी शुरू कर दें जोक्स तो कोई ऑफेंड हो जाएगा कि आप हाथी चूंटी का मजाक उड़ा रहे हैं मक्खियों को भी नहीं मारना चाहिए। तो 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 there is nothing like inoffensive comedy right किसी ना किसी को तो कोई ना कोई comedy ऑफेंड करेगी।
हाँ सही। गुड।
आप सब अपने फैसले करते हैं।
ऐसे ही।
आपने समी इब्राहिम का ज़िक्र किया। जब मतीउल्लाह जान के साथ भी वही आदमी वही बातें कर रहा था जो बिलावल के बारे में की हैं ठीक है?
एग्जैक्टली हाँ।
शेख रशीद आपका एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियन है और ये कल्ट के जो लोग हैं वो जो फॉलो करते हैं उनको वो
बिल्कुल। किसी ने एक आधी इकबाल और आधी शेख रशीद की <laughs> तस्वीर बनाई है।
तो तो वो वो तो खुले जोक्स करते हैं कि आज बिलावल के बारे में।
अच्छा। ऐसे ही ऐसे ही है। वो एक जाहिल आदमी है ना बेसिकली देखिए हम बात कर रहे हैं पढ़े लिखे लोगों की।
बट वो वो अप्रिशिएट
इसमें शेख की जो मिसाल दिया आपने वो एक जाहिल चला हुआ कारतूस एक आदमी है वो तो इसी तरह की बातें करेगा।
गलती करती है।
समी इब्राहिम से मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा होगा।
रियली रियली
हाँ कि चलो कुछ तो सीख ही गया होगा एक आध काले का मुक्का खाया होगा वहाँ पे <laughs> काम करने करते वक्त तो उसको समझ आ गई होगी कि नहीं यार ये है शेरिज्म नहीं।
ये गलत चीज़ें सारी।
लेकिन नहीं, ये ये नहीं होना चाहिए। ये मतलब ये मैं नहीं कह रहा कि मैं उनकी तरफ से बोल रहा हूँ, ये एक बेसिक बात है कि इस तरह की लाइन आपने नहीं, मतलब आपने उस पर ह्यूमर नहीं करना, कमेंट नहीं करना, तो वो ये ज़रूरी है। बाकी जो बात है, आप कोई भी बात करेंगे वो बुरी लगेगी, ये बात आपकी ठीक है, ऐसा ही है।
तो आपको I am sure लोग बोलते होंगे, मुझे भी इसी तरह की बातें करते हैं जब मैं आपकी तरह की बातें करता हूँ कि यार खान साहब ने सेक्सिस्ट बात कर दी कि मरियम मेरा नाम ना लो, ये गलत है, तो लोग बोलते हैं आपने भी तो उस दिन एक सेक्सुअल जोक किया था।
हाँ। हाँ।
तो भाई सेक्सिस्ट और सेक्सुअल में बड़े फ़र्क होते हैं।
हम्म।
तो आप जब इस तरह की बात करते हैं कि यार ये तमीज़ के दायरे के बाहर है, ये गलत है, किसी के बारे में इस तरह की बात करना है, फिर लोग बोलते हैं आप तो इमरांडू बोलते हैं लोगों को, तो आप फिर इसका क्या डिफेंस देंगे?
हाँ। मतलब देखें, एक किसी चीज़, किसी शय का कोई नाम तो होगा ना भाई। <laughs> नाम के बगैर क्या है मुझे बताइए, कप है, इस शेप का है, इसका एक मायने है। तो उनके जो फॉलोवर हैं, इसके अलावा आप मुझे बता दें, इसके अलावा डायरेक्ट डू बनती है, वो तो हमने इज्जत देते हुए साथ इमरान लगा दी है।
और आप
<laughs> वरना यही है। आप बताएं, इतने हटधर्म और जाहिल लोग हैं, इनको और क्या नाम दिया जाए?
बट वो मैं देखें, मैं क्यों,
लोग कहते हैं, मैं नहीं कह रहा ये, मैं भाई इज्जत करता हूँ, मैं अपना सिगरेट पीते हैं बहुत, और कुछ भी नहीं है।
क्योंकि आज वो नहीं है इसलिए मैं सच बता दूं, ये आदमी जो है ये इनोसेंट है, इसका भाई बुलवाता है इससे, इसका भाई बुलवाता है।
हाँ, हम हम तो पपेट हैं भाई, काम करते हैं, रखा हुआ है बिल्कुल भाई।
हाँ हाँ, पता है नहीं आपको, तो बताए बगैर साइन वाइन करवा देते हैं, पीछे से रेफरेंस भिजवा
ईंट ईंटों के भट्टे वाला सीन है, भागना है किसी दिन, <laughs> किसी दिन भागना है, भागना है, मेरी मदद करें।
<laughs> आप लोग सारे
असल में मैं साथ हूँ इसके।
फ्री फ्री Mustafa मूवमेंट हम लोग चलाते हैं।
<laughs> हाँ बिल्कुल।
उसने देखे ना अनवर अनवर भी बुलवा दिया, कितना गलत आदमी है यार वो, इस तरह की हरकतें की आपके साथ, तौबा तौबा।
हाँ देखें यार, अच्छा उसमें भी बड़े अच्छे हैं और लोगों को बहुत बुरा लगा वो कि यार, क्योंकि उनके नाम के साथ आपने सांप के और लाके भी लगाने हैं।
आपने आपने तो हाथ ही उठा दिया था।
अनवर साहब।
I don't know किस शो में आप लोग गए थे, मैं तो नहीं हूँ, ये बोलता है <laughs> ये डायरेक्ट उसको फंसवा दिया।
<laughs>
मेरा तो कोई ताल्लुक नहीं, ये मैंने मना भी किया,
हाँ हाँ, मैं तो कह रहा हूँ कि भाई नहीं, <laughs> उस आदमी के बारे में नहीं कहो। जब से टीवी पे वो आया वो ऐसे ही मतलब एक कर रहा है, बिल्कुल ऐसा ही है।
गलत काम करवा रहा है आपसे, तौबा तौबा। <laughs> सो उसमें भी जो आप बात करें, मैं I completely agree with you. मुझे भी कभी होते हैं आप यूतिया लफ्ज़ ना इस्तेमाल करें, मतलब भाई मैं चूतिया भी लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, अगर कोई <laughs> जब कोई चुतिया तो और मेरा ये तो नहीं कहने का मतलब कि भाई हर पीटीआई का सपोर्टर यूतिया है, नहीं, एक एक स्पेसिफिक कैटेगरी है यूतियों की, उसी तरह इमरान की एक स्पेसिफिक कैटेगरी है, ज़रूरी आप हाँ बिल्कुल।
तो युतिया क्यों ना करूँ, ये तो इज्जत का लफ्ज़ है, <laughs> ये तो मैं आपको इज्जत दे रहा हूँ। <laughs> ऐसी ऐसी वो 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 डिस्क्राइब की गई है कि वो वो तो कह रहे हैं माँ बाप भी कुछ भी नहीं है। और कहीं ऐसी आप देख लें वीडियोज़ आती हैं, एक तो आया था कि पता नहीं मैं वो भी कर लूँगा और पता नहीं क्या क्या, अल्लाह माफ़ करे, ऐसी ऐसी चीज़ें आ रही हैं। ये कौन लोग हैं ये?
आज भाई अब तो लोग जल जाए Pakistan, हम इमरान खान के साथ हैं। अब ऐसे जो आदमी आके कहता है या औरत आके कहती है कि Pakistan जल जाए हम इमरान खान, क्या बोले उसको हम?
ऐसे ही
कौन सा प्यार का लफ्ज़ है जो उसके लिए इस्तेमाल, उसको कैसे आप इंसाफियन बोल सकते हो?
है, ऐसे ही है। और ये फिर जो है ना देखें, बिल्कुल ऐसे ही है। अभी वो पिछले दिनों में एक वो एक्ट्रेस थी, <laughs> उन्होंने जो है वो तस्वीरें भी लगाई हुई थी, पीछे वो जल रहे हैं दरख्त, और वो खड़े हुए और सपोर्ट कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि यार यही दरख्त जो है आपका जो अपना मुल्क है इंग्लिस्तान, वहाँ जलाएं और वहाँ ज़रा करें ना ज़रा, तो आप लग पता जाए आपको।
हाँ तो वो प्रिंसेस है ना।
हाँ तो वहाँ पर वो नहीं करते, उनको इनकलाब भी वही बात है कि Pakistan में ही चाहिए, हर चीज़ इधर ही चाहिए। तो ऐसा ही है। तो ये लोग बेचारे, और ख़ास तौर पे जो हमारे ये है ना अपना ड्रामा इंडस्ट्री के लोग हैं, ये बहुत बेचारे सीरियस हो जाते हैं जल्दी।
एक्टर
इनको ये है कि आप हमारी इज़्ज़त करें किसी भी तौर पे।
ये media industry में इतना यूतियापा क्यों है?
मोस्टली यही है, बहुत कम लोग आपको मिलते हैं और आपको हैरत होती है, अच्छा ये भी, हाँ यार गुड यार, ये बेहतर आदमी नहीं बोलते, ऐसा ही है।
अच्छा जो एग्जिस्ट करते हैं मेरे ख्याल से जो है वो बोलते नहीं है फिर। हाँ।
लेकिन वैसे डोमिनेट इसी तरह के लोग करते हैं यार, पता नहीं क्या, मेरे ख्याल में वो ज़्यादा डेप्थ में जाना नहीं चाहते।
क्यों?
इजी सीन है कि चलो यार एक वेव चल रही तो हम इसको भी इसके साथ शामिल हो जाते हैं, चलती गाड़ी में सवार हो जाते हैं। लेकिन जो बेहतर लोग हैं, आप मैं उनसे मिला हूँ, इतने बेहतरीन ओपिनियन है उनके। यहाँ तो मोस्टली आपको मिलते हैं वो सारे खलीलुर रहमान कमर वाले हैं, उनको मी टू मूवमेंट जो है वो उनको लगता है कि ये तो बेहयाई फैलने वाला चक्कर है, ठीक है। और ये फेमिनिज़म जो है ये तुम नहीं समझते ये कितना बुरा है, और ये जो है ना ये नंगपना लेकर आ रहा है मुल्क में। वो इसको मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी को ये समझ रहे हैं कि बस इसका मतलब क्या है, आप ये तो बताओ।
ये कौन औरतें हैं? मतलब ये जो इनके जहन में है कि औरत मार्च की जो औरतें हैं वो चाहती हैं सड़कों पे नंगा फिरना। कितनी औरतें मिली हैं खलील साहब को जो बोलती हैं खलील साहब हमारे ये राइट, हम ये चाहते हैं ज़िंदगी में। खलील साहब अपनी दुनिया में ना वो
नहीं, वो खलील का चक्कर ये है कि वो जो है ना वो मोनोलॉग देने वाला एक आदमी है, और ये सारे सुन के वाह वाह करते हैं। और वो ना उन बातों का कोई सर है ना पैर है, ठीक है। ये धूप मेरे ऊपर पड़ रही थी तो मैं सोच रहा था, इस तरह की फजूलियात हैं, उसमें वो सारे वाह वाह कर रहे होते हैं। उसको इस चीज़ की आदत पड़ी हुई है। अब जहाँ उसको निगेशन होती है किसी लॉजिकल ग्राउंड पे, तो वो बंदा ऐसे ही रिएक्ट करेगा यार, उसने पूरी <laughs> ज़िंदगी वही किया है, प्रेज ही देखी है।
ये चीज़ें सोची कैसे उसने? मतलब वो ओ, तुम्हारे तो जिस्म पे मैं थूकूँ ना।
हाँ
कौन खलील साहब आपको कह रहे हैं कि आप किसी के जिस्म पे थूकें? मतलब ये आपको रिक्वेस्ट आई है खलील साहब प्लीज़ एक थूक दें मेरे मुंह पर।
अच्छा, उसमें उनका वर्जन ये था कि भाई वो मेरी बात काट रहे थे, तो मैं तो ये जुमला जो देख रहा हूँ ये गुस्से में निकला हुआ एक बात है, लेकिन उससे पहले वो कह कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जब मैं बात करूँ तो ना काटो।
तो
मैंने कहा ऐसे नहीं होता भाई रियल वर्ल्ड के अंदर। वो प्रेज़ करने वाले लोग हैं ना, तो वो सुनते हैं उनकी बात, तो उनको सिर्फ एक ये है कि ज्ञान बांटने की एक आ, है उनके अंदर।
even our drama industry right, आप मतलब दुनिया भर में कंटेंट देखें अच्छा होता है, हमें पसंद है भारी चीज़ें, लाइक नॉर्मल मेरे पास तो मोह चल रहा है, लाइक हुमायूं टाइम क्या हो रहा है, हुमायूं टाइम बता दो, शिर्क तो खुदा भी माफ़ नहीं करता, ए, मेरा ये लोग बोलते हैं वाह क्या लाइन दे दी खलील साहब ने।
हाँ हाँ ऐसे ही है। अभी आप टीवी खोलें, अभी किसी कोई भी ड्रामा आ रहा है वो देखें आप, <laughs> उस घर में मसले चल रहे हैं ज़्यादातर तलाक की नौबत।
तो
और अब यार ऐसा नहीं है, अब दुनिया बदल गई है और लोगों को
आपके घर में ही नहीं है, औरों के घरों में बहुत मसले हैं mustafa भाई।
नहीं, आप तलाक को ऐसा क्यों कर रहे हैं कि उसके बाद ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी?
हाँ that's true.
वो यही कर रहे हैं यार। आप ये बताएं कि ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है, अगर ऐसा हो भी जाता है तो कोई ऐसी बात नहीं है, और ज़राए हैं, आप ज़िंदा रहेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है, और बेहतर इस दुनिया में अपने पोटेंशियल के साथ आएंगे। ये जो दिखाया जा रहा है वो वही ना, वो फिर वो राइटर्स भी ऐसे हैं बेचारे, क्या करें वो वो एक कैद है। अब मैं बताऊँ ना, वो एक आम आदमी का परसेप्शन यही है ना, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी कि ये मेरी मर्ज़ी है, मेरा जिस्म है, मैं कपड़े पहनूँ या ना पहनूँ और मैं जो चाहूँ करूँ, ये है उनके दिमागों में। तो बेचारे
किसी ने एक मौलवी साहब ने क्लिप दी, ये औरतें कहती है मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो बाप के साथ सो जाओ।
हम्म।
ये ये लॉजिकल लीप बनाई कैसे जाती है कि अगर ये कह रहे हैं मेरा जिस्म मेरा मर्जी तो ज़रूर ये फ्रॉइड पढ़ती होगी,
हाँ देखो यार, अरे हाँ <laughs> अच्छा दूसरा ये कि वो इस तरह भी कहते हैं, वो किसी भी एक जिसको वो बुरा समझ रहे होते हैं ना अपने उलमा हज़रात, उनके बारे में ये कहते हैं तो औरतें दे रहे हैं। तो मैं मैंने बोला ये इस बात पे तो इतनी अट्रैक्शन है कि सबको हो जाना चाहिए वो। <laughs> मतलब तुम्हारे भी जहन में यही है जो तुम कह रहे हो, ऐसा है नहीं। एक्स वाई जेड के बारे में कहते हैं वो तो औरतें देते हैं भाई, आपको क्या पता।
तो हमें भी भेज दें वहाँ पे।
<laughs> यार एक कमोडिटी के तौर पे देखते हैं ऐसे नहीं।
माफ़ करो यार, लोगों बस एक हाँ ऑब्जेक्टिव है गया हुआ है। आप इतने वो कब हुए?
मैं दुनिया का हर आदमी ऐसे ही है <laughs> जो थोड़ा बहुत आ, ऐसे ही है,
सोचता है समझता है। खलील साहब अगर बैठे हों और किसी एक्सप्रेस ट्रिब्यून रिपोर्टर का फ़ोन आ जाए तो खलील साहब उठा लेंगे?
उठाते ही गाली देते हैं वो।
<laughs> हेलो खलील साहब, मैं एक्सप्रेस ट्रिब्यून से बात कर रही हूँ।
वो के तो खिलाफ हैं वो। दूसरी तरफ वो भी तो उसी लेवल के हैं ना। <laughs> देखिए ये भी एक बड़ा मसला है, वो उस लेवल पे आ रहे हैं कि यार नहीं इसको आपने हार्म नहीं करना, सॉरी मच्छर नहीं मैं मार सकती, चाहे मुझे डेंगू हो जाए।
आप तो बहुत आप आप तो बहुत करीब से जानते हैं खलील साहब को। वो तो हाँ आ, काला कोला लगाते हैं या स्प्रे करते हैं काले बाल?
मैं मिला हूँ उनसे, एक दो दफ़ा मिला हूँ मैं। स्प्रे वाले तो कूल है ना थोड़े से। वो काला कोला भी कौन सा वाला, पूरे कमरे में खुशबू नहीं आ जाती जिसकी, हम वो वाला।
अच्छा, जस्ट फॉर मैन।
हाँ बस वो यहाँ गोल मेहंदी लगा लेना अगर पक्का है वो आदमी। एक काला कोला लगाने वाला वो बंदा भी है जो कॉलर की इधर ना वो रख रहा है, क्या नाम है, रुमाल, एक छोटा सा रुमाल भी रख रहा है, उससे भी बहुत खुशबू आ रही है, बस पूरी बस में फैली हुई है वो।
वो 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 लोग वो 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 लोग हैं जो मेहंदी मेहंदी लगाते हैं क्योंकि वो रंग गिरता है ना ऑरेंज ऑरेंज, तो वो रुमाल में कलेक्ट हो जाता।
अच्छा ओ आज ये मसला हल हुआ है, ये आज मसला हल हुआ है
आज आपको समझ में आया लोगों के क्या क्या मसले चल रहे हैं। आपको लगता है कि कोई कोई मसले मसाइल नहीं है लोगों के।
यार, बड़े मसले। अच्छा मैं तो एक अरसे तक समझता रहा कि ये क्या कर रही हैं, पुरानी सब्जी मंडी में सारे लाइन से नीचे बैठे होते थे कि क्या कर रहे हैं, कुछ देख रहे हैं, क्या है ये सदर वाली दवाई बिक रही है, क्या हो रहा है। तो वो पता चला वो दीवार कमज़ोर कर रहे थे वो सारे। <laughs> वो दीवार ही ऐसी बन गई थी, या तो मजबूत हो गई थी क्योंकि उसूलन उसे गिर जाना चाहिए था जितने उधर लोग जाते थे, स्मेल तो ऐसी थी उधर।
हम्म। अमोनियम के एक्सपेरिमेंट्स हो रहे होते हैं वहाँ वहाँ माशाल्लाह माशाल्लाह।
हाँ। तो इससे ये है कि आप अपने अपने घरों की दीवारों के साथ ही मामलात करें।
तो आप जो ये पढ़ी लिखी बातें कर रहे हैं आज हमारे साथ लोगों को तो लगता है कि भांड और मस्करे का काम है सिर्फ हंसाना और घर जाना।
ताकि हाँ हाँ कह कह रहे हैं ना, कह रहे हैं।
फिर आप मुझे चाय पे लेके जाते हैं फिर बोलते हैं मैंने ये किताब पढ़ी मैंने ये किताब पढ़ी मैंने ये किताब पढ़ी।
तुम्हें क्या पता?
क्यों आप लोगों का परसेप्शन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं मस्करों के बारे में?
<laughs> यार वो अपना अपना एक वो है अब क्या आप बहुत ज़्यादा स्टडी करते हैं और आप बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं आप आप कितने कॉन्सेप्ट्स पे हमारी बात होती है। तो वो जनरली तो आपको पता है ना वो हिस्ट्री और ये पॉलिटिकल उसमें ही सारे खोए हुए होते हैं और दीगर बहुत मौज़ूआत हैं और आपसे कितनी दफ़ा डिस्कस हुए मेरे।
तो वही तो लोग
लोग आपके बारे में भी यही राय रखते हैं कि यार ये देखो लेकिन उनको नहीं पता।
तो ये आज मैं चाह रहा था आपको बुलाकर परसेप्शन ब्रेक करना लोगों का कि लोग आपको एक ही रूप में देखा है आपको बहरूपिये के रूप में।
हाँ तुम्हारा असल कहाँ गया?
तो आज हमें आप आज हम लोगों को सरप्राइज़ करेंगे कि ये सेपियंस की सेपियंस की क्रिटिक लिखते हैं अपने स्पेयर टाइम में।
तुम कहीं ये तो नहीं सोचते कि तुम इतने <laughs> यार असल असल में मैंने उसको स्टडी बहुत किया है इस पूरे सब्जेक्ट को इस सब्जेक्ट को एवोल्यूशनरी बायोलॉजी जेनेटिक्स ब्रेन इन सारी चीज़ों को मैंने बड़ा बहुत ज़्यादा अभी भी पढ़ता हूँ इन चीज़ों के बारे में।
नॉट जस्ट बायोलॉजिकल साइंस को।
तो वो आ, मतलब कोई भी होगा मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं ये पढ़ता हूँ वो, वो उसके नज़दीक वो बुक इतना इम्पैक्टफुल नहीं है। उनके लिए वो नॉर्मल है क्योंकि वो इधर उधर से कंपाइल करके ना चीज़ें वो भाई ने लिखी है अच्छे आदमी है वो।
पॉपुलर साइंस लिखी है।
ऐसे ही।
तो आपकी क्या क्रिटिक है ऑफ सेपियंस?
यार वो मतलब पहले तो मैं ये समझता था कि वो बेसिक एक अंडरस्टैंडिंग के लिए अच्छी किताब है ठीक है। लेकिन अब वो मुझे लगता है कि दुनिया में जो बहुत सारे नए <laughs> पॉलिटिकल नज़रियात आ रहे हैं या एक उसके के शख्सी आज़ादी के शायद वो किसी हद तक उसमें <laughs> फॉल करता है तो इतना वो है लेकिन वैसे मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना कोई ज़बरदस्त लिखा गया है कुछ उस हवाले से।
शख्सी आज़ादी के ख़िलाफ़ हैं आप?
नहीं मैं तो कह रहा हूँ कि जब आप हर चीज़ साइंसी बुनियादों पे देखते हैं तो हर चीज़ को साइंसी बुनियादों पे देखें फिर आप।
फिर?
आजकल तो यही होता है कि देखें दो तबके हैं एक कहता है कि देखें साइंस भी आज ये कह रही है दूसरा कह रहा है कि यार साइंस ये कहती है इसलिए मैं ऐसा नहीं नहीं करता। तो जब आप हर चीज़ के अंदर उसको ला रहे हैं तो फिर आपको देखना पड़ेगा ये कि वो जीन नहीं मिली जिसको सपोर्ट किया जा रहा है। मोरू वो जीन नहीं मिली है।
मोरू को आपने क्यों मुझे तो अच्छी लगती है मोरू की वीडियोस वो जो एवोल्यूशन की उसने बनाई है अच्छे अच्छा कंटेंट है यार।
<laughs> नहीं नहीं अच्छी है वो अच्छा है मज़े का मज़े का। बिल्कुल अच्छा है और मोरू सबसे अच्छी बात यह है कि साइंस की ख़तना करने में मोरू का जो किरदार है। <laughs> वो बहुत अच्छा है। नहीं नहीं अच्छा है, मोरू अच्छा है। वो कभी कभी हम लिख देते हैं मजाक बचोरियों में, इसका ये मतलब थोड़ी है कि वो अपने उसमें अच्छा काम कर रहा है।
सो दिस अब मैं उस टाइम भूल गया था ये बात करना, बट हमें जो ये लगता है ना कि अगर आपने किसी का मजाक कर दिया, सो फॉर इंस्टेंस अब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अब रिस्पेक्ट करते हैं, अगर किसी ने जोक कर दिया लेट्स से पब्लिकली कायद आज़म पर, लोग तो बोलेंगे इससे बुरा आदमी नहीं है, जबकि इसमें मसला नहीं होना चाहिए।
हम्म
वहाँ जॉर्ज वाशिंगटन पे जोक्स हो रहे हैं, india पे, बल्कि Pakistan में भी गांधी पे जोक्स हो रहे हैं। अगर हम अपने से करीब देखें, हम समहाउ समझते हैं कि ये रिस्पेक्टेबल लोग हैं।
हम्म
इवन आपने अनवर मकसूद का जिक्र किया जो ख़ुद एक comedian है, शायद जो लोग सुन रहे हैं उनको ये बात भी बुरी लगे, आपने अनवर मकसूद को comedian बोल दिया।
नहीं, कई लोग तो अनवर साहब के बारे में इजाफ़ा कर दूँ आपकी बात का, वो ये कहते हैं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा जो ना Pakistan में रहने वाली एथनिटी एथनिसिटीज़ को जो है ना वो प्रोफाइलिंग की है उनकी, और जो कि गलत है। जैसे कि
उन्होंने अभी माफ़ी भी मांगी थी, उन्होंने एक जो सिंधियों को मॉक करते हुए एक यूट्यूब वीडियो बनाई थी जिसमें उन्होंने एक बिल्कुल ही जाहिल सिंधी को दिखाया था कि बाबा साईं मुझे तो कुछ भी नहीं पता, तो फिर उससे बोला तुम गाँव से, नहीं मुझे तो कुछ भी नहीं पता।
इस बात पे हाँ।
वो अनवर भाई ने खुद एक्टिंग करके, इसमें उनको मोइन अख्तर का भी एज नहीं था, तो लोगों ने बोला कि भाई ये क्या बकवास है, एज है ना कि बंदा रेसिज्म भूल जाता है, एक्टिंग इतनी अच्छी है।
हाँ यार ये है, पता नहीं अब मैं, मुझे याद है कि वो बचपन में हमारे घर पे जो है वो अखबार जहाँ या फैमिली मैगज़ीन आया था, उसमें कायदे था, मैंने तो मैं छोटा था, मैंने उनकी मूछें बना दी, तो उस पर मेरे अब्बा ने मुझे बहुत डांटा था। तो मुझे ये रियलाइज़ हुआ था कि नहीं <laughs> आज भी मैं उनको यानी कि क्लीन शेव ही देखना पसंद करूँगा। तो ये है कि लोग हाँ।
और जो पूरे कौम ने उनकी दाढ़ी बना दी है अपने जहन में, मुल्ला बना दिया है मोहम्मद अली जिन्ना को, वो ठीक है।
यार ऐसे ही है। वो मुझे नजम सेठी साहब की बात याद आ गई ना कि ये <laughs> वो कौम है, और ख़ास तौर पे हमारे जो मिडिल क्लास है, हर चीज़, हर जज्बा, हर नज़रिया इन्हीं के अंदर है। तो ये वो लोग हैं, इनको अमेरिका से आज़ादी भी चाहिए और वहाँ का वीज़ा भी चाहिए। तो बड़ी प्यारी बात की थी उन्होंने अभी कुछ दिन पहले, मैं उनको सुन रहा था, वो बिल्कुल हकीकत है ये बात।
अभी आप देखें ये ओवरसीज़ यूथ जो है हमारा, ये इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर की रैलियां निकाल रहे हैं कनाडा में, शिकागो में,
असल में <laughs> एक और मसला देखिए, अब आप जाएंगे ना, और आप जाएं या ना जाएं, वो एक आप एक ऐसी जगह फॉल करते हैं, आपको पता है कि दुनिया में लोग क्या सोच रहे हैं, या ये एज ग्रुप किस तरह की चीज़ों को ठीक कह रहा है या गलत। वो बेचारे हमारे लोग जिस दौर में गए ना, वो 82 में अगर कोई गया तो वो उसी फैशन में आज तक उसकी बड़ी कलमें, ठीक है, बड़े कॉलर की शर्ट पहन, वो वहीं वहाँ पर भी कम्युनिटी में रहते हैं, उधर भी यही खाने खाते हैं, वो उनके जोक्स नहीं समझते, उनकी चीज़ें गोरा <laughs> वैसे उनको समझ रहे, मेरे घर पे मत आई हो तो ये वाला सीन नहीं, दूर गली <laughs> तो गली के कोने में खड़ा हो, तो वो उसमें शायद ये वजह है क्योंकि वो तो किसी और तरीके से सोचते होंगे, उनका ह्यूमर अलग होगा और चीज़ें।
वहीं फंस गया।
In which class do you read वाली अंग्रेजी तो बोलते नहीं है वो <laughs> हमने तो यही सुनी।
When come या when when are coming England या
हाँ तो ये इशू है, आपकी बात ठीक है।
तो ये जो
इसीलिए जो बाहर यूथिया है वो फिर एक्चुअल हर तरीके का जो है ना, हर एंगल का यूथिया है वो।
मुतमईन बगैरत हैं वो लोग।
हाँ हाँ वो तो मतलब पासपोर्ट भी जला रहे हैं और ये हमें नहीं है। लेकिन उनको आज़ादी भी सारी यहीं चाहिए। मुझे ये हैरत है कि आप पासपोर्ट फाड़ रहे हैं, लेकिन आप कह रहे हैं कि Pakistan को आज़ाद, भाई तू मान ही नहीं रहा, तूने तो जलाया अभी पासपोर्ट। तो ये तो ऐसे ही हो गया कि मैं जो है ना गाना के बारे में बोलूँ।
ईदी अमीन से आज़ाद करें लोग। वहाँ के लोग जो हैं ईदी के झूले पे बिठाए गए हैं आपने।
हाँ यार देखे।
I think उनको चाहिए वहाँ की आज़ादी और बोलते हैं pakistani कौम को तो डंडा देना चाहिए। ये जो लोग हैं ना जो वहाँ जाके सारी आज़ादी इंजॉय करते हैं, फिर बात करते हैं कि pakistani कौम तो जलील है, इन लोगों तो कुछ आ, इमरान खान जैसे ग्रेट लीडर को कौम अच्छी नहीं मिली।
हम्म बिल्कुल ऐसे ही है।
लोग चूती हैं खान बहुत ज़बरदस्त है, और ख़ुद ये लोग खान के अंडर रहने भी नहीं आए Pakistan.
बोलते खान अच्छा है, ऐसे ही है, कोई भी नहीं आया। कुछ जो जो आए, कुछ एक आध आया, वो बड़ा खुश होकर आए थे।
कोई भी वो झील वाला डॉक्टर कहाँ गया?
उसके बाद उन्होंने कहा कि यार ये क्या हो गया। अब वो जो है ना ज़्यादातर वो हैं पटवारी हैं या <laughs> जियाले हैं वो।
ये एक podcast सीरीज़ करनी चाहिए। जो जो लोग इमरान खान के लिए Pakistan आए थे आजकल वो क्या कर रहे हैं?
यार बेचारे बर्बाद हो गए वो।
आजकल वो पीएमएलएन ज्वाइन करके बैठे हुए हैं।
हाँ
हाँ, जिनकी नौकरियां भी थी उनको भी फारिग करवा दिया।
लेकिन ये एक चीज़ खान ने अच्छी की है वैसे, मैं उसको इस बात का क्रेडिट देता हूँ कि अब मुल्क में या बैरून मुल्क जितने भी चूतिया लोग हो सकते थे ना, वो एक तरफ हो गए। <laughs> मतलब यूथिया, सॉरी मैं कह रहा हूँ उसको हज़फ़ कर दें कार्रवाई से, उनको एक तरफ कर दिया ना उसने, तो अब हमें मतलब समझ रहे हैं ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
शौक कम कम हो गया। हम जब बचपन सोचते थे कनाडा जाएंगे, यूएस जाएंगे, अब हम देखते हैं वहाँ जाके लोगों को क्या हुआ, तो फिर हम शुक्र करते हैं कि हम खानकाही पे बैठे हुए हैं।
हाँ यार ये क्या हो गया वैसे, खुदा की कसम। हाँ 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 इधर खानकाही पे मतलब दुनिया जहाँ की चीज़ें डिस्कस हो गई हैं और वो बेचारे वहीं हैं जी, <laughs> उसी में ही है
<laughs> हमें कोई ज़रूरत नहीं। हाँ, आपको लगता है comedy के लिए भी ये ज़रूरी होता है कि दुनिया भर के बारे में पढ़ें शढ़ें या अकल रखें?
यार। पता नहीं, खैर इस बारे में कभी सोचा नहीं, लेकिन ये है कि I think उससे ना थोड़ा सा एक आपका ब्रॉड एक पर्सपेक्टिव बनता है चीज़ों के हवाले से। लेकिन उसमें एक ये है कि अब जैसे कि उसके लिए मैं यही सोच रहा था कि ये बड़ा प्यारा जोक बन सकता है कि वो माइट्स होती हैं जो हमारे, मैंने आपसे डिस्कस भी किया था, फेस फेस पे जो रहती हैं <laughs> वो आपके मुंह में सेक्स कर रही हैं।
रात को हाँ,
आप देखें, आप आप हिलती हुई गाड़ी के पीछे पड़े हुए हैं यार, पुलिस वालों को ये बताना चाहिए आपको।
अंसार अब्बासी को मत बताइएगा, वो बोलेंगे चेहरा ही मत दिखाओ।
हाँ देखें, हाँ ना, आप देखें ना, अब इस पे जोक करने का मतलब ये है कि दूसरे को पता ही नहीं, तो फारिग हो गया ना, ये तो <laughs> ये तो फारिग हो गया।
ये भी होते हैं ना, आंखों आंखों के कुछ स्पाइडर होते हैं, वो रात को मुंह में चले जाते हैं। कुछ बड़े मसले चल रहे हैं आपके मुंह में रात में।
मामलात बहुत हैं।
हाँ, और जी चल रही है, टर्माइट और जी आपके मुंह पे रोज रात हो रही है, हमें और हमें बुला भी नहीं रहे।
<laughs> हाँ एक का तो सिस्टम ही नहीं है कि वो जो है वो अपना वेस्ट मटेरियल कहीं बाहर निकाल सके, तो वहीं फटता है मुंह पे वो।
हाँ,
हाँ खुद कुछ एक हो जाता है मामला।
तो ये जो मसले मसाइल होते हैं,
<laughs> यार ये देखें ना आप, ये कितनी चीज़ें हैं, बात कहीं और निकल जाएगी, लेकिन है ये,
तो किसी को आप जाके बोलें कि भाई तेरे मुंह पे वो लगी हुई है, हाँ मैं हमारी नहीं, इंसान की नहीं, ये टर्माइट वाली है।
मैं तो नहीं, लेकिन वो कर रहा है ये काम। <laughs> हाँ हाँ मैं नहीं कर रहा खान साहब, मैं नहीं कर रहा, वो आपके मुंह पे ऑलरेडी हो रहा है।
कितने बेहुदा टर्माइट्स हैं यार देखें। इस तरह की हरकतें करते हैं हमारे मुंह पे हमारे चेहरों पर।
यार देख। हाँ पूछते भी नहीं है। भाई तो कोई जगह देख ले तो कोई टाइम देख ले। बंदा सुबह उठा है नाश्ते के लिए ये कर रहे हो और आप मुंह पे कार्रवाइयाँ कर रहे हो।
मैंने कितनी देखिए यही तो आज़ादी के मैं फेवर में हूँ ना कि ये कहीं भी कर रहे हैं। मुझे अपार्टमेंट लेना पड़ा कितना खर्चा हुआ।
देखो यार।
और ये देखो
<laughs> वाकई में और सजा के और सारा सिस्टम बना के।
पुलिस भी नहीं रोक रही इनको।
और आपने <laughs> आते ही जो चप्पलें रखी हुई ना आपने वो अलग एक मॉल बनाने वाली हैं।
देखिए शुरू होता है चप्पलों से सिलसिला।
ऐसे ही।
एक प्राइमर जिसको कहते हैं ना कि दूसरा इंसान पैर ये पैर।
चल के आ सकती हो तो आओ मेरे इस मकान में लेकिन चप्पलें ये वाली पहन लेना।
आपको कौन पसंद थे कॉमेडियंस
यार सारे ही अच्छे हैं वैसे।
बचपन में कौन? मतलब like growing up your like यार ये
तो यार वो ये जितने थे हमारे pakistani उमर शरीफ हो गए या हाँ और वो थे अपने पंजाब की जो थिएटर के जो लोग हैं वो अच्छे हैं।
उमर शरीफ तो आपको बहुत पसंद है। कौन?
असल में ना मैं मेरी मेरे दोस्त बहुत मुख्तलिफ़ जगहों के रहे हैं। तो हर जगह के ना एक अपना मिजाज है वैसे ह्यूमर का। मतलब इंटीरियर सिंध का एक ख़ास एक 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 वो है वो आपको पता अगर होगी तो आप उसको एंजॉय कर सकेंगे। इसी तरह पंजाब में है वहाँ तो खैर जुगत काफ़ी वो पॉपुलर भी होगी पश्तून कल्चर भी ऐसे ही है। या बलोच अगर आपके दोस्त हैं तो उनका एक अलग किस्म का ह्यूमर मिलेगा। तो हर जगह का है एक डिफरेंट सा एक चक्कर है ह्यूमर का।
क्या डिफरेंस है?
तो वो मतलब एक है कुछ मतलब जैसे वो हमारे <laughs> एक दोस्त थे वो बताया करते थे मतलब काफ़ी चीज़ें कि अब मतलब खेत में क्या क्या हो सकता है। तो उन्होंने और फिर वो और जो दीगर जानवर हैं उनका किस किस तरीके का इस्तेमाल देखा है उन्होंने। हमें तो सिर्फ डॉल्फिन का पता है भाईजान। <laughs> वो भी मंजर आम पे आ गया। जो कुछ खोतों के साथ हो रहा है कौन करेगा?
हाँ बाद में पकती है ना बिरयानी। बिरयानी से पहले जो रायते फैल रहे हैं
यार ऐसे ओ हो हो बहुत बहुत।
उसके बारे में तो किसी ने रिसर्च नहीं की।
हाँ हाँ हाँ।
एक बस ड्रोन है जिसने फुटेज बना ली थी।
एक तो बंदा था वो वीडियो आई थी इस्लामाबाद का कोई पार्क था उसमें बच्चों के झूले नहीं होते उन पर ट्राई कर रहा था वो। मिकी माउस को पहली दफ़ा उसने मैनिफेस्ट कर दिया। <laughs>
मिक्की को मिनी बना दिया उसने।
नहीं बना दिया भाई।
What a goofy thing to do यार।
<laughs>
तो ये differences but you watch anybody Amanullah Moin Akhtar
या अब देखे हैं देखा है बिल्कुल इनको देखा है। और वो मुलाकात भी हुई है मेरी।
हाँ।
आ, एक दफ़ा हुई है बिल्कुल हुई है।
किन से?
यार वो इन सबसे ही हुई है।
हाँ।
और हमने उमर शरीफ को किया था तो वो हमें ये पता चला था कि वो नाराज़ हैं लेकिन वो नाराज़ नहीं थे। वो तो कह रहे हैं यार मैं तो बड़ा इंजॉय करता हूँ और बड़ा अच्छा है ये वो। तो इनसे हुई मुलाकात ये सारे यार बहुत ज़बरदस्त लोग हैं। बब्बू बराल और जितने भी हैं हमारे जो पुराने थे सारे बहुत ज़बरदस्त हैं।
बब्बू बराल के जो
अभी ये इफ्तिखार ठाकुर बहुत अच्छे हैं।
और उनसे मेरी अक्सर गपशप भी होती है, बहुत कमाल आदमी है। मेरे ख्याल में हम पाकिस्तानियों का ह्यूमर का एक लेवल और है।
And also people need to understand कि यार आपको एक कल्चर समझने की ज़रूरत है। जिस तरह अभी जो हमारे थोड़े वो क्राउड है या बर्गर क्राउड है, वो समझते हैं जो पंजाबी स्टेज ह्यूमर है बस क्रैस है।
हाँ।
यस, वो जो एक ट्रेडिशनल भांड हिस्ट्री थी वो थोड़ी डाइल्यूट हो गई है और अब काफ़ी क्रैस, तेरी माँ तेरी बहन टाइप ह्यूमर होता है जो हमें भी नहीं पसंद। बट they are legends. हमने बब्बू बराल का नाम लिया, अमानुल्लाह का नाम, अमानत चंद इज़ सो गुड।
हाँ।
आप अगर समझना शुरू करें इनकी बातें तो ये जो बातें करते हैं तुम तो सिर्फ भांड हो, भाई वो जो भांड है वो आपके लीडर से ज़्यादा फ़िलासफ़ी है उनकी बातों में, आपको बस समझ नहीं आती।
एग्जैक्टली ऐसे ही। <laughs> ऐसे ही है, ऐसे ही। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। वरना वो आपका जो लीडर है वो जिस तरह की बातें करता है वो मतलब वो उस कैटेगरी में आनी चाहिए। <laughs>
आपको लगता है इसलिए हम ज़्यादा comedy को नहीं इतना फोकस करते क्योंकि हमारी पॉलिटिकल और हमारी पॉलिटिकल क्लास इतनी कॉमिकल है कि वो जो बातें कर जाते हैं, अब हम हम क्या करें?
यार ऐसे ही है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है ये। एक तबका उसको डिफेंड कर रहा होता है, बल्कि उससे पहले एक जिनसे हमारी काफ़ी जान छूटी है वो कैसी कैसी बातें करते थे, आपको याद ही है।
हाँ। बिल्कुल।
उन्होंने तो एक वो पूरा एक प्रोसेस बता दिया था कि किस तरह जो है वो आप पहले मैथमेटिकली होते हैं, फिर आप बायोलॉजिकली हो जाते हैं, और फिर क्या अमल होता है, एक ख़ास अमल, उन्होंने बोला एक ख़ास अमल होता है।
हम्म।
<laughs> अब ये देखो कितनी कैसी बात है, उस पर भी डिफेंड कर रहे थे लोग, नहीं उनका मतलब ये नहीं था।
तो हम क्या कर सकते हम क्या कर सकते हैं बताएं आप?
तो ऐसे ही है, वो लोग तो कर रहे हैं बिल्कुल। आप थोड़ा सा अगर गौर से देखें तो ये यही हो रहा है Pakistan में।
आमिर लियाकत ने ट्वीट,
एक बंदे को आपने पूरा यार उसकी ज़िंदगी के साथ वो कर दिया, वो कह रहे हैं नहीं असल में जो करंट लगाया ना ये है वो वो कह रहे हैं कि नहीं इसके साथ ये हो गया यार, उसको आपने ये पता है कैसे ये वही है कि यार तुम इसको कंजर कह रहे हो, हाँ है ये तो <laughs> ये वाला सीन।
हाँ वैसे वैसे हाँ सबने सेक्सुअल अब्यूज़ बोला और वैसे I mean I guess it's also sexual abuse, but लोगों ने जो ता, ता, तासुर दिया वो कुछ अलग था। शहबाज गिल कह रहे हैं कि करंट लगाया गया है सेंसिटिव एरियाज़ पे।
हाँ वो उन्होंने तो कहा। हम्म,
शहबाज गिल ने बचाने की कोशिश की क्योंकि बाकियों ने तो आगे बढ़ चढ़ के,
बिल्कुल ऐसे, हाँ हाँ खुल के बोलो कि यार इसके साथ
जमील फारूकी ने तो बोला बारियाँ लगाई हैं, मतलब यार
यार वो के, क, मतलब आप देखेंगे उसके भी फॉलोअर हैं अच्छे खासे, तो आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि pakistani क्या लेवल है लौंडों का कि
यही तो जब लोग हमें बोलते हैं ना भाई इतना आसान है Pakistan में वायरल होना, आप कैमरा खोलो और जो मुंह में आए, ना कोई एविडेंस चाहिए ना कोई फैक्ट चाहिए, आपके वैसे ही मिलियन मिलियन व्यूज़ आ जाएंगे, पैसे कमाओ घर पे बैठे, ये तो बड़ा आसान काम है।
हम्म हम्म हम्म, ऐसे ही। हाँ
अगर आपने सोचना समझना पढ़ना नहीं है
यार पता नहीं कि मुझे तो कुछ ऐसे लगते हैं कि वो इस चीज़ को कर रहे हैं और कुछ ऐसे लगता है कि हैं ही ऐसे।
सभी कर जो उस
तो वो एक बाय प्रोडक्ट के तौर पे उनके पास चीज़ें आ रही हैं।
पुराने वाले तो हैं ही ऐसे ना।
हाँ।
आ, मुझे बता रहा हूँ मैं।
<laughs> हाँ यार वो क्या सीन है ना।
हैं? हैं? उसने कहा है? उसने कभी ज़िंदगी में कोई बॉलीवुड का गाना नहीं सुना।
हाँ ये भी तो आ गया था।
<laughs> आप उसको इंडियन कह रहे हैं। ओ उसने गाना नहीं सुना।
हाँ।
उसको इंडियन कह रहे हैं।
एक वक्त का खाना खाया है। <laughs> ये भी था एक वक्त का खाना खाया है।
हाँ हाँ वो ने उस पर करप्शन का चार्ज लगाया।
यार।
एक वक्त का खाना खाता
यार। ये तोता बना दिया एक आदमी को। एक टाइम अमरूद खाता है।
तो ये तो फिर ये जो मर्ज़ी है जो आपके मुंह में रात को आइडिया हाँ ये कल मैं बोलूँगा एक वक्त का खाना खाता है।
हाँ अब देखो ना और लोगों ने वो किया भी होगा कि यार वाह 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 क्या बात की है यार।
और लोग बोले वाह यार वाह बिल्कुल ऐसा ही है।
और ऐसे ही है। तो एक तो वो वाला तबका है <laughs> जो जो ये चाचा है।
हम्म जो ये हैं ही ऐसे और दूसरे हैं जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं।
हाँ। ऐसे ही ऐसे ही।
आपको कभी आपको कभी किसी ने तंग हाँ आपको
जमील लौंडा। जमील ने ब्लॉक किया हुआ मुझे वैसे बाय the way हाँ। जमील ने हमारे दोस्त असद तूर के साथ जब वाक़या हुआ तो जमील ने कहा कि वो लड़की के भाई थे।
हम्म,
तो मैंने उसको लिखा कि मैंने कहा आप तो अकलौते थे। <laughs> आप अकलौते नहीं थे जमील भाई? इस तरह की कोई बात। उसने कहा दो बंदे भाई थे इस तरह से कुछ। तो नाराज़ हो गए उन्होंने मुझे ब्लॉक कर दिया।
मतलब I am surprise कि आपको
बेचारा लेकिन मैं उस चीज़ के ख़िलाफ़ हम हम असल में लेकिन इस चीज़ के ख़िलाफ़ है हम दोनों के जो हुआ है उनके साथ।
मैं तो सबके खिलाफ मतलब जो भी चीज़ें हो रही हैं ऑब्वियसली इलीगल अरेस्ट ये वो सबके मैं अगेंस्ट हूँ लेकिन ये भी बताना ज़रूरी है ना कि बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल।
है भी। आप तो मुझसे बड़े वकील हैं भाईजान। हाँ मैं तो आपकी फर्म में काम करता हूँ।
अभी आप भेजेंगे ना सीवी पेपर क्लियर करके मुझे वो देखिए सब चीज़ों के मैं अगेंस्ट हूँ बट ये बात भी तो करना ज़रूरी है ना कि जब औरों के साथ हो रहा था तो आपकी बगैरती के क्या लेवल्स थे।
<laughs>
ठीक है अभी
यार इसीलिए शायद लोग भी खड़े नहीं हुए उनके साथ इतना मैंने देखा है। लेकिन ये है कि वो जो जो बिल्कुल एक बेहतर लोग हैं उन्होंने तो कहा है कि ये गलत हो रहा है।
मतलब सबने कहा है मतलब अब देखें जिस तरह इमरान रियाज ख़ान और समी इब्राहिम का आपने ज़िक्र किया मतीउल्लाह जान के साथ उन्होंने क्या क्या बातें की थी।
हम्म हम्म बिल्कुल ऐसे ही।
अब वो कह रहे हैं कि जी नहीं abuse is a very serious thing.
हाँ थोड़ा
तो तुम लोग क्या कर रहे थे? तुम लोगों को तब शर्म नहीं आ रही थी? तब इज़्ज़त रास नहीं आ रही थी तुम लोगों को?
दुरुस्त बात है। बिल्कुल ऐसे ही दुरुस्त।
सो इफ़ पीपल डिसाइड के किसके साथ हुआ है और फिर उसकी बेसिस पर डिसाइड करें कि हमारा ओपिनियन क्या होना चाहिए तो ऐसे लोगों का तो ओपिनियन की ज़्यादा कदर नहीं करनी चाहिए हमें।
बिल्कुल ऐसे ही वो तो शिफ्ट हो रहे हैं वो।
आपको कभी आपको कभी किसी ने फ़ोन करके बोला कुछ कि यार ये रात को जो किया ये अच्छा नहीं था?
आ, नहीं ऐसा नहीं हुआ। लेकिन एक दफ़ा एक दफ़ा हुआ।
अच्छा वो भी इकलौती थी। <laughs> क्या कोई भाई नहीं था?
एक एक दफ़ा हुआ ये कि वो एक एक और अभी इमरांडू से पहले एक और इमरांडू आए थे अगर आपको याद लाल टोपी वाले अंकल। वो थोड़ा बेचारे बहुत वो हो गए थे कि मतलब कह रहे थे कि मेरे घर में जो है वो इतना रोए मेरे बच्चे कि मेरे बाप के साथ ऐसा किया है उन्होंने <laughs> कि वो उनकी सांस रुक गई।
हाँ।
वो सब झूठ था वैसे तो लेकिन मैं बड़ा वो हो गया था कि यार इनको थोड़ा सॉरी कर लेते हैं और ये वो। तो murtaza कह रहे थे नहीं सबके बच्चे हैं वो। <laughs> उन सबके साथ ही होते ये झूठ है ये। तो खैर वो मैंने उनको कॉल की फिर।
तो उनको मैंने बताया कि भाई हम आपका मजाक नहीं उड़ा रहे थे, हम मजाक कर रहे थे। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी मिले हैं मुझे, वैसे उनका करेज है, वो कहते हैं कि हम चाहते हैं कि हमें कटहरे में खड़ा किया जाए और हमारा मजाक उड़ाया जाए। मैंने कहा उड़ाने वाली बात थोड़ी वो हो गई है, मजाक किया जा सकता है, उड़ा तो नहीं सकते हम।
सेमेंटिक फ़र्क है, फ़र्क तो कोई नहीं है।
हाँ। हम्म।
<laughs> नहीं ये तो बस।
जमील फारूकी, अच्छा हाँ।
ये तो हम तो नहीं मजाक उड़ाते किसी का, हम तो मजाक करते हैं
हाँ। हम तो देखें ये है कि उसको भी बुरा ना लगे ना कुछ।
भाई। अगर कोई इंसान ऐसे काम करे जिसका मजाक उड़ाना चाहिए तो उड़ाओ। I think a good difference, जैसे ना आप अगर पैरोडी कर रहे हैं या मिमिक कर रहे हैं तो लोग जो बातें करते हैं, लोगों का जो फ़लसफ़ा है, उनकी पॉलिसी, उसका मजाक उड़ाया जा रहा है, इसमें क्या मसला होना चाहिए किसी को।
बिल्कुल ऐसे
दूसरी तरफ से वो जो बातें करते हैं, अच्छा जी ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, और making fun of who people are, that's wrong.
हम्म। बिल्कुल
You are making fun of what people do. जिस तरह आपने अभी बीच में टक करके आप वापस आ गए थे, बट जो एथनिसिटीज़ का मजाक है वो अनवर मकसूद साहब ने काफ़ी किया है। अब वो उससे नहीं चेहरा छुपा सकते, मुंह काला कर करके बंगालियों का मजाक उड़ाया गया है।
किया।
उस
शायद उस दौर में फिर इतनी ज़्यादा वो तफरीक ना आई हो।
वो वो नहीं वो
<laughs> वो कुछ वक्त सो रहे थे। <laughs> वो तो जद्दोजहद के बाद आए कोई तीस साल की जद्दोजहद के बाद वो फिर थोड़े ज़्यादा हुए हमारे जिब्रान भाई की सरबराही में।
हाँ। जिब्रान भाई की मेहनत, उन्होंने उन्होंने वो किया है हमारे एक पूरे तबके को, वोट नहीं दिया उनको, लेकिन
हाँ हाँ यार बड़ा मतलब ये हमारे मुल्क का अलमिया है ना, जो ठीक आदमी है उसके साथ देख लें आप।
देखें हमारे Mustafa कमाल भाई के साथ क्या किया, छः सौ वोट दिए सिर्फ यार,
हाँ देख देख रहे हो छः सौ वोट दिलवाए गए उनको, मतलब दिए हैं लोगों ने।
दिए दिए लोग लोगों ने लोगों ने उन लोगों को वोट दिए हैं इस तरह के।
हाँ
इवन I think हम जो हैं हम भूल जाते हैं कि हमारे पुराने कॉमिक्स का काम क्या है। कभी कभी मुझे लोग कहते हैं आपने ये इस तरह की गंदी बात की, आपको ना देखें कि उमर शरीफ ने इतने साल comedy की, आज तक एक गंदी बात नहीं की।
नहीं ये तो
It's like आपने उमर शरीफ की comedy देखी है? आप कभी किसी स्टेज शो पे गए हैं? आप मोइन अख्तर के किसी लाइव शो में गए हैं? अनवर मकसूद साहब की आपको बातें कभी समझ में आई हैं? I mean Anwar Maqsood and Moin Akhtar have done dirty jokes,
किए हैं, बिल्कुल किए।
बस वो थोड़े उर्दू अदीब तरीके से करते हैं तो वो समझ नहीं आती आपको कि हाँ।
नंगे को बिराना कह देते हैं।
रात को मैं गया उसका मोइन अख्तर साहब के मैं शो पे गया हुआ था बचपन में, रात को नीचे गए तो एक सोफ़ा, खाला बैठी, खालू नज़र नहीं आ रहा, मतलब इस तरह पूरी कहानी बनाकर।
हाँ <laughs> कार्रवाई बता दी, ठीक है।
ये क्या है?
<laughs> ये कहाँ वाकई में कि खालू कहाँ है?
ये आप और मैं कहाँ है खालू? सोफे में हरकत में आया सोफ़ा।
अच्छा सोफे में हरकत पैदा हुई, सही।
<laughs> हाँ हाँ तो आप और मैं अगर बोले कि जी मेहरान हिल रही है तो लोग नाराज़ हो जाएंगे, बट मोइन अख्तर साहब सोफ़ा हिलाकर चले गए, वो एक एक परसेप्शन आ जाता है कि नहीं वो इज़्ज़तदार थे, आप लोग चूती हैं।
नहीं तो वो बड़ा मसला है। हाँ मेहरान वाले, हाँ वो काफ़ी, क्योंकि वो वही अभी हर एक का कुछ ना कुछ एक होता है ना, मतलब हर कोई बंदा एक उसमें तो नहीं रहता, लोगों की थॉट्स बदलती हैं, चीज़ें बदलती हैं वक्त की, और मतलब किसी दौर में ये काला एक जोक था, आज नहीं कर सकते हम।
किसी दौर में हम उनको वो वीडियो गेम वालों को कुछ कहते थे, आज वो कलर वाला सीन में चले गए। फिर मोरू सपोर्ट भी कर रहा उनको, लेकिन ये है कि ये अच्छा है, गुड है।
सर के ऊपर से गुजर गई है मेरी बिकॉज़ मैं
<laughs> नहीं वाकई में ये वक्त के साथ होती हैं चीज़ें, और उस ज़माने में शायद बुरा शायद किसी एतबार में कहते हो, क्योंकि मेरे ख्याल में बचपन से ही ये होता है लोगों में ना कि यार ये चीज़ ये नहीं करना, फ़लाँ को ये नहीं बोलना, ये बुरी बात समझी जाती है। स्कूलों में भी तो यही सिखाते हैं या घरों में यही सिखाते हैं, फिर उस पर जोक्स भी <laughs> ऐसे ही बनते हैं। लेकिन ये है कि शायद अब वो बहुत ज़्यादा एक मूवमेंट के तौर पे बन बन चुका है, तो वो बहुत ख्याल रखना पड़ता है।
बट उसके फ्लिप साइड पर अब जो एक मीम कल्चर है वो कम्प्लीटली इरेवरेंट है, वो तो किसी को नहीं छोड़ता, वो तो आगे पीछे ऊपर नीचे हर चीज़ बन रही है।
हम्म। हम्म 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 बिल्कुल
तो मे बी जो चीज़ कभी टीवी पे नहीं आ सकती थी वो इतने लोग टीवी नहीं देखते जितने वो मीम देख लेते हैं। तो यस, एक एक मूवमेंट है जो कहती है ये चीज़ प्रॉब्लमेटिक है, ये चीज़ गलत है, फलां फलां फलां, but at the same time jokes भी जिस तरह के हो रहे हैं ऐसे तो कभी नहीं हो सकते थे। आप और मैं भी अक्सर चीज़ें देखते हैं, बोलते हैं यार ये तो गलत है, ये तो ज़्यादा हो गया।
बिल्कुल ऐसे ही।
तो ये सब भी वायरल होकर चीज़ें चल रही हैं।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही हो रहा है। अच्छा वैसे ऑनलाइन जो चीज़ें हैं या वो अक्सर मुझे बोलते हैं, मेरा एक दोस्त है वो कहते हैं यार मैं तुम्हारे ट्वीट्स पहले बड़े एंजॉय करता था, मैं जो है ना मुझे बुरा लगता है तुम्हें गालियाँ दे रहे होते हैं। तो मैंने कहा इसको सीरियस नहीं लेना, वो सबकी मर्ज़ी है यार, वो आपको हर कोई अच्छा थोड़ी कहेगा, वो गाली भी देंगे, उनके पास एक वो घर के अलग मसले हैं, बेचारा वो कहाँ निकालेगा, वो गाली देगा वो, उसकी आप इस चीज़ की रिस्पेक्ट करें। और मतलब मेरा नहीं ख्याल कि इसको इतना सीरियस लेने की ज़रूरत है। हाँ आप कभी मार्क कर लें कि आप किसी का इंतज़ार कर रहे हैं, आपके पास टाइम है, उसको बदला दे दें, उसको बोल देंगे मैं भी गाली देना जानता हूँ। लेकिन ये है कि इस पर उस तरीके का वो नहीं होना चाहिए कि बंदे का दिन रात बर्बाद हो गया कि यार मुझे गाली पड़ गई और ये हो गया और वो हो गया। कितने लोगों के साथ ऐसा होता है, वो बेचारे परेशान हो जाते हैं। कई लोगों के साथ बहुत ज़्यादती भी होती है। अब जैसे आसमा शिराज़ी के साथ देखें आप या सना बुच्चा के साथ, हाँ तो अब ये देखें ना, वो ये अब वो उसका भी लिहाज नहीं रखते कि कोई खातून है, क्या बात करनी है क्या नहीं करनी।
गरीदा गरीदा फारूकी,
तो फिर अगले को भी फिर रेडी होना चाहिए कि यार आपको भी गाली पड़ सकती है। लेकिन ये है कि उन उनको इतना सीरियस लेके इस चीज़ को बुनियाद बनाने की ज़रूरत नहीं है। वो बेचारे मतलब आठ आठ दस दस फॉलोवर हैं।
देखिए वो आई एग्री विद यू कि मतलब कराची की सड़कें देखें आप, बाइक पे बैठकर खड्डों में घुस घुस कर बॉस के पास गए, बॉस ने आपकी पूरा दिन सुथरी की, ठीक है, उसके बाद आप फारिग हुए नौ दस बजे, फिर आप घर गए, फिर घर पे भी आपको कोई इज़्ज़त नहीं देता, गालियाँ देते हैं, फिर आप फ़ोन खोलते हैं, दो शर्ट बटन खुले हुए Mustafa Chaudhary बालों के साथ खड़ा हुआ है।
हम्म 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 बिल्कुल ऐसे ही।
आप नहीं बोलेंगे
यार मैं आपको बताऊं, मतलब आपकी बात सही है, आप इतनी मतलब वाकई में एक वो अच्छे लेवल की जॉब्स करने वाले कॉरपोरेट में इधर उधर ब्रांड्स के साथ, उनके आप देखें फेसबुक और ये वो यही कर रहे होते हैं।
बिजार है ना वो ज़िंदगी से।
हाँ।
But on the flip side अब जिस तरह गरीदा फ़ारूकी है तो लानत देती होगी उस प्रोड्यूसर को जिसने उस शो का नाम जी फॉर गरीदा फ़ारूकी रख दिया, क्योंकि ये ट्रेंड्स ही बनते रहते हैं ना उस पर।
हम्म। हम्म।
ये तो फिर एक ज़्यादती है कि मतलब आप ट्विटर खोलें, ट्रेंड हो रहा है आपके नाम से गाली लगाकर और एक मखसूस पार्टी जानबूझ के कर रही है, उस that has to take a toll on you.
कर रही है। यार ऐसे ही ना, आप देखें, अगर फिर अगर आप इस तरह करने पे आएंगे तो फिर तो कोई नहीं बच सकता ना। फिर तो मतलब जैसे आपने बताया नाम के साथ, फिर तो ये ये जवाबन भी इसी तरह की चीज़ें आएंगी और यही चलता रहेगा। तो इसीलिए ना जो जिसके साथ हो रहा है उसको मेरे ख्याल में वो सीरियस इस तरीके से होने की इसलिए ज़रूरत नहीं है कि वो आपके ऊपर जो है ना वो फिर असर अंदाज़ होना शुरू हो जाता है। वो उन लोगों की प्रॉब्लम्स को समझना <laughs> चाहिए। वो बेचारे जो आपने बताया जैसे दिन रात बेचारा खज्जल है, वो क्या करेगा यार, वो गाली ही देगा वो। तो वो इस तरह के फिर अंदाज़ा लगा लें कितने लोग हैं जो ये सब करते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा गालियाँ देते हैं लोग, और मैंने देखा है, और वो सारा कुछ कह रहे होते हैं और गंदी गंदी गालियाँ, और ये मैं मतलब उनको इस तरह जो है ना अपने शऊर के अंदर एग्जिस्टेंस देता ही नहीं हूँ उनको कि यार वो मतलब ऐसे ही है। मैं मैं समझता हूँ उनकी ये बात, बेचारा जो है वो बड़ा ख्वार होके पहुँचा है यार।
एक दिन ना हम I think लोग करते हैं मीटअप अपने फैंस के साथ, आप और मैं एक दिन मीटअप करते हैं हमारे haters के साथ।
यार करना चाहिए।
मैं शक्लें देखना चाहूँगा।
हाँ हाँ, और, और मेरी मेरी दोस्तियाँ हुई हैं लोगों से इस तरह से, सीरियसली मेरी दोस्तियाँ हुई हैं और वो बड़ी अच्छी दोस्ती, कसम से मेरी दोस्ती हुई है।
आपकी दोस्तियां तो मैंने देखी है कैसे हुई हैं।
और अब तो मेरी हेलो आए होती है कि यार बहुत अरसे से कहाँ गायब हैं और ये वो इस तरह से।
रिसर्च गाली नहीं पड़ी किसी को, बहुत सा टाइम हो गया।
हाँ एक ने तो ये बोला था कि किसी और को दी मेरे बात,
<laughs>
<laughs> वो मैंने आपको दिखाया भी था।
आपने तो रिसर्च के लिए भी काफ़ी इस्तेमाल किया है ना इन लोगों को।
तो हाँ अब रांझा तुमने नाम रखा हुआ है तो अब तुम हीर को तो बोलेगा ना कोई ना कोई कुछ। <laughs> तो भाई जूलियट कज़न कज़न जूलियट, तो ये है यार।
हाँ,
तो इसको मेरे ख्याल में सीरियस लेने की ज़रूरत है नहीं, मैं तो ये समझता हूँ यार।
कि बेचारे हैं, बच्चे हैं, बोलते रहें, अपने दिल दिल हल्का कर लें।
हाँ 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 ऐसे ही ऐसे ही है।
ऐसे मुझे लगता है अगर हम बुला लें।
क्योंकि अगर आप देखें कुछ ना कुछ आप बात करेंगे किसी सिनेरियो पे, वो अब किसी और पार्टी के ख़िलाफ़ हो सकती है, वो भी ये करेंगे और जो कि करते हैं।
हम्म,
बस ये है कि उनमें थोड़ा बेह-, बेहतर इसलिए है शायद कि वो पुराने उस आइडियोलॉजी वाले लोग हैं और वो उनकी फैमिली में है या जिस तरह भी। ये बेचारे नए हैं, इनको समझ नहीं आ रही, माओ ने ये कहा था। अबे अब्बे ने भी ये कहा था। अच्छा।
मज़े की बात ये है कि ये वहीं एग्जिस्ट करते हैं। मतलब या तो कि यार लाख गाली पड़ी ट्विटर पे तो लाख में से पाँच बंदा तो पाँच बंदा तो आपको दिख जाए ना।
हम्म।
ऐसा कभी नहीं होगा कि कोई ज़िंदगी में आके वो बात करे जो ट्विटर पे करते हैं।
नहीं नहीं वो कभी भी हाँ वो उसके एथिक्स आते हैं सबको।
कभी। तो ये कहाँ है लोग?
ये ऐसे ही है कि एक बंदा बहुत अच्छा होता है और वो अचानक से ड्राइव करता है ना और तो वो ड्राइविंग करते हुए गालियाँ देता है। ओए देख के जा तेरी बहन की तेरी ये ऐसे हैं हम सभी ऐसे है ना?
या ये
वरना लोग कितने नॉर्मल होते हैं यार।
हाँ।
वही बंदा जिसको गालियाँ दे रहा है वो अगर उसको आम ज़िंदगी मिलेगा वो चाहे वाय और दोस्ती वोस्ती होगी। ऐसे ही लोग हैं हम लोग। लेकिन वैसे बिहेवियर बिल्कुल डिफरेंट होता है।
तो आप सोचें ना यही लोग ट्रैफिक में हैं।
हम्म।
कोई साइड मार रहा है कोई गाड़ी मार रहा है ट्रैफिक में तीन घंटे खड़े हुए हो धुआं आ रहा है।
हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल ऐसे ही। और किसी को कुछ हाँ।
फिर आप ट्विटर फिर आप ट्विटर खोलो आपके लीडर को किसी ने बोला दिल तो चाहता है ना।
हाँ अभी ट्रैफिक जैम है हाँ वो तेरी मैं तूने ये कहा कैसे? बिल्कुल ऐसी। ये एक उसकी साइकोलॉजी आपने बड़ी अच्छी एक एक्सप्लेन
हाँ। नहीं मुझे तो लगता है कि हम जो काम करते हैं ना ये भी लोगों को बुरा लगता है। एक तो वो वैसे ही बुरा लगता है कि ये मरासी ठीक है ना भांड इनको शर्म आनी चाहिए किसको गंदा काम ही गंदा है।
हम्म। हाँ ये पंजाब पंजाब में ये बहुत है ना ये इसका ये बोलते
काम ही गंदा है। एक वो एंगल है दूसरा ये है कि मैं जो हूँ ना मैं सारा दिन होता हूँ ख्वार।
हम्म, ये मशहूर क्यों है?
ये रात को बैठ के तनवीर अहमद की लेता है।
हाँ।
इसको क्यों ये मिल रहा है? तो वो भी एक नफ़रत होती है।
हो सकता है ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है।
I think so I think हम हमें हम तो बहुत एंजॉय करते हैं। अगर कोई फेमस बंदा बर्बाद हो ना आई थिंक हम तो जश्न मनाते हैं।
हाँ। एक को तो हमने होते हुए देखा है वैसे।
खान साहब?
<laughs> नहीं वो तो उस तरफ़ है।
नहीं। कौन?
अच्छा एक बात बताऊँ अचानक से गवर्नमेंट किसी की छीननी नहीं चाहिए टैपर करना चाहिए उसको। ये कोल्ड टर्की होता है ना ये बंदे को।
उनको महीनों से समझा रहे थे।
हाँ।
उनको तो उनको समझ नहीं आई तो ये उनका मसला है।
हम्म।
ये भी किसी ने पूछा है कि क्यों आप हर लम्हा पर जोश में पुरजोश में तनवीर अहमद की इतनी लेते हैं?
हम्म। यार वो तनवीर भाई हमारे भाई दोस्त और काफ़ी पहले से जानता हूँ मैं उनको।
हाँ।
हाँ हाँ वो और काफ़ी सारे क्रिकेटर्स मेरे दोस्त हैं तो उनके थ्रू ही मुलाकात हुई थी। जैसे शोएब भाई जो हैं शोएब अख्तर उनके साथ मेरी तनवीर भाई से हुई थी। तो उनके साथ एक तफरी शफरी चलती रहती है। और बाकी ये है कि यार भाई पैसे बहुत अच्छे देता है तो जाते हैं।
मुझे प्लीज़ हायर कर लें खुदा के वास्ते खुदा के वास्ते मुझे।
आज़ादी आज़ादी। आपको मैंने बता दिया था वो सारा सिस्टम।
हाँ हाँ मैंने उसके बाद उनको काफ़ी परसू किया कि जिनको मैं भरम करा रहा था मैं अरे नहीं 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 नहीं।
अच्छा बस। हाँ आप इतनी भी कोई आइडियोलॉजी नहीं है। कर लेंगे हाँ देख लेंगे।
हाँ, कोई मसला नहीं स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स में क्या आइडियोलॉजी है?
हाँ हाँ वो तो पूरे मुल्क का है ना।
स्पोर्ट्स के तो हमारे हीरो हैं हमारे हीरो है वो।
हाँ वो तो पूरे मुल्क का है।
<laughs> शोएब भाई साहब की कैसे दोस्ती हुई?
यार वो ऐसी हुई कि वो ज़ाहिर है हमारा शो वो देखते थे हम उनकी बॉलिंग देखा करते थे। तो वो और वसीम भाई हैं इस तरह इन लोगों से इसी तरह ही हुई कि वो देखते हैं। विक्की भाई जो हैं वकार यूनुस उनसे मुलाकात हुई। तो बड़ा अच्छा लगा हम बचपन में देखते थे उनको वसीम भाई को देखते थे।
तो इस तरह से फिर वो कुछ बाद में जो है जैसे वहाब वगैरह इनसे भी दोस्ती है जो ये अभी खेल वहाब तो मेरे ख्याल में नहीं खेल रहा अभी।
खेलना चाह रहा है बट टीम में नहीं है।
हाँ हाँ घर पे खेल रहा है वो।
हाँ।
<laughs> वो नहीं दीवार के साथ बॉलिंग कराते रहते। तो इस तरह से हुई इनके साथ दोस्ती। तो
स्टार स्ट्रक नहीं वसीम भाई मैंने मैं एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहा था वसीम भाई entered and I was just like shit ये वसीम भाई हैं।
हाँ।
आपके साथ हुआ वसीम भाई से मिलके ये क्या?
यार वो हाँ थोड़ा इस तरह से क्योंकि यही लोग थे हमारे लिए जो स्टार थे।
ऑफ कोर्स
तो वो तो हुआ क्यों नहीं हुआ?
सबसे ज़्यादा किसके साथ हुआ है मिलकर के ओ शिट ये है।
यार सारी हमारे टाइम वाले तो ऐसे ही थे अब वो नहीं लगते वैसे।
हाँ।
और उसमें चाहे शान हो ठीक है वो फ़िल्म स्टार जो है वो भी एक बड़ी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है वैसे उस बंदे की। आ, आप ट्विटर से जानते हैं ना <laughs> आप वैसे मिले आप बहुत खुश होंगे यकीन करें।
उन पे उन पे वो मिल चुका हूँ मैं बट उन पे यूतियापा बहुत छा चुका है।
<laughs> यार वो आप आम ज़िंदगी में बड़ा डिफरेंट खैर लेकिन खैर उनका एक वो है। बाकी ये कि वो हो गए ये वसीम भाई वगैरह इनके साथ ऐसा ही सीन था। वसीम भाई भी कह रहे थे कि मैं देखता हूँ तुम लोगों का शो कई दफ़ा तो तुम लोगों ने <laughs> जो है ना मेरे साथ कर दिया है। ये जो एल्फ भी हैं वो हमारे टाइम पे एक आता था एल्फ एक सीरीज़ आती थी एल्फ एक पपेट होता था।
एल्फ क्या मतलब?
खैर वो क्या नाम है वसीम भाई वकार ये जितने भी हैं क्रिकेटर्स यही होते थे हमारे जब हम बड़े हो रहे थे उस वक्त शोएब भाई तो ये इनसे दोस्ती भी हो गई फिर बाद में ये हमारे स्टार थे और आज भी हैं। खान साहब वाला हीरा मुझे याद नहीं है वैसे 92 के वर्ल्ड कप जीता है तो थोड़ा मुझे याद है कि शायद वो फायरिंग वायरिंग हुई थी लेकिन वो याद नहीं है कि जीता था।
हमने देखा इतनी दफ़ा है कि ऐसा लगता है कि लाइव ही देखा है।
हाँ हाँ अब मुझे वो टाइम याद नहीं है वैसे।
मुझे भी नहीं याद।
मेरा एक दोस्त है वो कह रहा है यार तुम्हें कैसे याद नहीं है? मुझे तो याद है ये ये हुआ था। यार मुझे तो नहीं याद सच्ची बात है।
आप छोटे थे ना आप एक दो साल के थे।
शायद शायद।
अभी इसीलिए उस टाइम जवानी आई हुई ना अभी तो आपकी।
तो अब लेकिन ये वसीम भाई ये लोग अगर कोशिश करें तो अच्छी बात करेंगे तो हम उनको सपोर्ट करेंगे <laughs> नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है। तो ये लोग जो कहते हैं कि वर्ल्ड कप जीत के उसने मुल्क के लिए एक ऐसा काम किया अब इसको वज़ीर आज़म बना दो स्पोर्ट्स कोटे पे। <laughs> क्या ये क्या है?
मैं तो कहता हूँ
कभी कभी मुझे लगता है खान साहब जो है ना वो मैंने बल्कि ट्वीट भी किया था ये खान साहब स्पोर्ट्स कोटे पे भुट्टो बनना चाहते हैं।
इधर भी कराची वालों को देखें दीवार से लगाया हुआ है। सैफ़ी भाई ने भी जताया हमें।
हाँ। ठीक है।
उनको कोई यूनियन काउंसिल में वोट नहीं दे रहा।
<laughs> यार बेचारा सीधा आदमी है वो।
हाँ बट अब पढ़ ली कुछ उन पे इल्ज़ाम है कि उन्होंने किसी कॉलेज स्कूल स्कूल की ज़मीन पे लेके वहाँ क्रिकेट ग्राउंड बना दिया अपना कब्ज़ा कर लिया किसी का।
हाँ वो तो वो कह रहे हैं कब्जा नहीं है वो।
अच्छा।
वो उन्होंने खुद ही मतलब दिया था कोई इस तरह की चक्कर था। वो शरीफ आदमी है यार वो। अब हर कोई खान थोड़ी होता है। <laughs> शरीफ लोग भी दुनिया में है।
कब्जा करो। अच्छा ये आप अभी आपने वसीम akram भी बने तो आपकी शोल्डर वोल्डर तो ये आप किस तरह पिक करते हैं? ये आप देखते हैं उनको मल्टीपल टाइम लिखते हैं क्या चाहिए शोल्डर इसका सही है?
यार हाँ हाँ हाँ। नहीं नहीं वो देख के अंदाज़ा हो जाता है अब तो कि अच्छा ये ज़्यादा ये चीज़ मूव कर रहा है यूँ बात कर रहा है।
हाँ।
हाँ डेफिनेटली <laughs> या ये है ना क्यों आ रहा है। <laughs> तो समथिंग इस तरह से।
एक ये है जैसे <laughs> लंबा मुंह। ये खान साहब जब सोते होंगे और एक हाथ यूं रख के सोते होंगे तब भी यही होते होंगे।
हम्म।
उनको ख्वाब में भी अपना आप यूं ही आता होगा, सुन देख मैं जा रहा हूँ, इंसेप्शन।
मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से जितनी उनकी स्किन खिंच सकती थी डॉक्टर्स ने खींच दिया।
नहीं वो शुरू से शुरू से शुरू से यही सीन था।
अब बच्चा कुछ नहीं है।
नहीं नहीं अब तो कुछ भी नहीं, अब तो मोची ने ही माफ़ी मांग ली, मतलब उन्होंने सॉरी,
अब तो बोटॉक्स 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 वाले हमारे जो बोटॉक्स बोटॉक्स वाले जो हमारे डॉक्टर हैं बस कर ले यार अब अब इससे ज़्यादा तो कुछ भी नहीं हो सकता।
हाँ बटक्स आ गया था ना। <laughs> यार सब हो गए, प्यारे भी हो गए, तुम वज़ीर आज़म भी बन गए, जाओ अब क्या कर रहे हो, रुको जरा।
सही कहते हैं वैसे जो लोग जो लोग हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं बुग़्ज़ इमरान का, क्यों नहीं हो हमें बुग़्ज़ यार?
हाँ कहते हैं कहते हैं
वो आदमी किस
हाँ वो हमारी डिस्कशन हुई भी है इस बारे में, है ना कि हाँ उसने तो ये।
किस कोई मतलब क्या कुछ नहीं कर सका वो, कौन नहीं चाहता। <laughs> क्यों?
अच्छा एक और मसला भी है, वो शायद ये भी है कि अब कपिल देव भी, उसकी आंखें भी अच्छी थी, उसने शायद वर्ल्ड कप भी मेरे ख्याल में उसने india को जिताया, मगर उसके अलावा अमिताभ बच्चन वगैरह भी मौजूद थे उधर।
बिल्कुल जिताया। हाँ,
खान साहब का मद्दे मुकाबिल कोई नहीं था। अगर वहीद मुराद वगैरह होते उस दौर में, शायद ये पहले के थे।
कंपटीशन नहीं था। नहीं नहीं, उनको मिला सऊद।
आ, हाँ तो फिर तो ठीक है वो।
<laughs> वही तो लोग कहते हैं खान साहब इतने हैंडसम तो नहीं है। आप देखें सऊद और खान साहब हैं।
सऊद भाई भी अच्छे। हाँ
<laughs> आप सर लोग कहते हैं भाई हमें नहीं, हम हमें खान साहब बुरे लगते हैं, best of all the options.
यार
तो हमारे टाइम भी अगर सऊद शऊद हीरो थे साथ खान साहब,
यार सऊद भाई अच्छे हैं यार, क्यों आप क्यों आप मामलात ख़राब कराना चाह रहे हैं मेरे?
मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छे आदमी है, मैं बस कह रहा हूँ कि खान साहब ज़्यादा प्यारे हैं,
हाँ प्यारा प्यारा वाला तो सीन है ना।
हैंडसम तो खान साहब ज़्यादा है।
मियाँ वाली के वाहिद आदमी थे जिनका वीज़ा लगा इंग्लिस्तान का।
मियाँ वाली के वाहिद आदमी थे जो कई साल बीवी वाले नहीं थे।
<laughs> वाह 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 यार, गुड
देख रहे हैं आप, देख रहे हैं आप, देख रहे हैं। ये अब आपके लिए मसला नहीं हो जाता कि अब आपकी सबसे दोस्तियाँ हो गई हैं, अब आप इतने फेमस हो गए हैं कि लोग आपको फ़ोन करते रहते हैं कहाँ और कहाँ, फिर आपको जब अगर किसी की लेनी हो तो आप रोक जाते हैं कि नहीं यार ये तो दोस्त है। जिस तरह अभी आपने साउथ पे थोड़े रुक गए, बुरा लगा,
यार। <laughs> नहीं नहीं उनसे दोस्ती तो खैर उस तरीके की नहीं है, लेकिन एक वो है बा, बाज़ लोगों से है दोस्ती, वाकई में ये बात भी है। लेकिन एक ना एक अजीब चक्कर है ये, वैसे बंदा अजीब हो जाता है। अभी मेरी आ, कुछ दिन पहले बड़ी अच्छी मुलाकात हुई ताहिर अशरफी साहब से, तो उनसे मेरी तकरीबन दोस्ती हो गई। तो अब मैं कह रहा था कि यार अब इनको कैसे करेंगे हम, लेकिन खैर देखते हैं जिस दिन उन्होंने कुछ करना हुआ तो कर लेंगे उनको।
ये तो ऑब्वियसली मसला होता होगा यार, दोस्ती यारी है, रहे हैं,
हाँ यार खैर शोएब शोएब भाई से अच्छी है तो उनका तो मैं अक्सर करता हूँ, वो उनको पसंद भी आता है वो।
दैट्स अ डिफरेंट वो।
तो मैं बहुत अच्छा बनता है, उन्होंने ये भी बोला भाई तू मैं बहुत अच्छा बनता है, तो मैं बहुत अच्छा बनता
हाँ शोएब भाई को हम दुआएं देते हैं उनके घुटने के।
यार। वाकई में एक दिन वो कह रहे हैं कि यार मेरे घुटनों में पानी भरा था, तो मैंने कहा भाई उसमें आप जो है वो जंजीर लगा के गिलास क्यों नहीं लगती आपने?
टीम के जो बेचारे धूप में खड़े हुए खिलाड़ी हैं वो पानी पी लेते। नलका लगा लें आप।
हाँ यही ना, वो ड्रिंक्स ब्रेक होती है शोएब भाई।
<laughs> नहीं बेचारे को अभी चेंज हुआ है यार, एक घुटना चेंज हुआ उनका।
हाँ ड्रिंक्स ब्रेक होती है, वो पेप्सी वेप्सी हम रखते नहीं है, शोएब भाई भेज देते हैं घुटनों के साथ, वो वहीं से टूटी फूटी बैट्समैन लगा कर।
यार वाकई में भाई ग्रेट आदमी है यार।
आप वो कहानी सुनाना चाहेंगे मियाँ दाद साहब जब ब्रुनाई गए थे?
<laughs> यार नहीं वो वही सुना है तो ज़्यादा बेहतर है।
अच्छा,
हाँ वो थोड़ा वो थी,
it's my favourite story of all time.
हाँ वो असल में थी अनऑफिशियल है वो।
अच्छा
अबे तू देख दो बजे उठा रहा है तू यार, क्लास है वो, क्लास लेवल और है
बहुत अच्छी स्टोरी है यार। वो आप स्टैंड अप क्यों नहीं करते यार? वो this is perfect stand up material आपके लिए।
यार। वो बिल्कुल आप हमें गाइड करेंगे तो हम करेंगे बिल्कुल, आपके उसमें आएंगे हम स्टैंड अप, आप बताएंगे।
आप आपके हम शागिर्द हैं, आपको देख के हम बड़े हुए।
<laughs>
आप तीस साल के थे जब मैं बच्चा <laughs>
वाह यार ये ये भी आया था एक, हम बचपन में आपको बहुत देखते थे।
और आपसे छोटे हैं वो लोग, आज आपसे बड़े हैं वो लोग।
<laughs> यार ये भी होता है वैसे, है ना?
हाँ या या
अलग बड़ा रहा है जहर, लेकिन था छोटा वो।
आपको बुरा है मतलब लोग आपको हम बचपन से देख रहे हैं। बोले तू तू अबरारुल हक ने आपको, अच्छा
वो अबरार ने कहा था अभी पिछले दिनों। हाँ नहीं मुझे नहीं कहा था, वो कह रहा था कि मुझे कोई मिला कि हम आपको बचपन से देख रहे हैं, तो कह रहे हैं मुझसे बड़े थे वो।
अबरार, मुझे Pakistan को हम जब देखते हैं ना, ये कुछ चीज़ें, ये कुछ लोग हैं जिनसे मुझे बड़ा दुख होता है कि एक तरफ अबरार के आप पुराने देखें कॉन्सर्ट्स, नच पंजाबन, जो उस टाइम के वोक कल्चर को बुरा लगा था,
हाँ। यार मुझे बड़ा पसंद है यार वो बंदा, उसका म्यूज़िक है कोई अब।
वो, वो उस टाइम के वोक कल्चर को बड़ा बुरा लगा था कि आपने पंजाबन को नचाया कैसे, इसको मजाजन करें।
हाँ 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 आपने ये कैसे,
वो को
बिल्लो पे भी बड़ा मसला हुआ था, बिल्लो पे मसला हुआ था कि आप इस तरह नाम के साथ कैसे,
नहीं, बट वो तो उन्होंने बिल्लो के कैरेक्टर पे शक किया।
हाँ टिकट विकेट लगा दिया था उसको।
नहीं टिकट कैसे होती है यार, मैं बड़े घर गया हूँ, आज तक किसी ने टिकट नहीं मांगा, शायद आज रात ये बदल जाए, लेकिन हाँ छापे पड़े, टिकट कटाओ।
हाँ यार टिकट लगा <laughs> बहुत आला। अरे यार हाँ, और लाइन बनाओ यानी कि बारी बारी, हाँ पुगम कर लो।
अच्छा अच्छा, और ये तमीज से, ऐसे नहीं है वो।
अब यही रह गया था कि कौन पहले पुगम कर लो भाई, बिल्लो कह रही है, बिल्लो कह रही है पुगम कर लो।
हाँ और, और अब और पूरे मोहल्ले को पता है बिल्लो का, क्योंकि अबरार साहब अनाउंस कर रहे हैं कि असां ते जाना है,
हाँ मैं मैंने तो तय कर लिया कि मैं तो जा रहा हूँ, आप जिसने जाना है तो वो लगा ले लाइन।
किण किण जाना है, फोर man show लगाते हैं, किण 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 जाना है बिल्लो दे घर।
<laughs> यार लेकिन बड़े प्यारा म्यूजिक था यार उनका, अब मेरे ख्याल में छोड़ दिया उन्होंने तो।
अब देखें वो किस तरह की बातें करते हैं, ब्लास्फेमी कैंपेन चला रहे हैं।
हम्म
तो हम जब इवन आपने वुड you से दिस कि आप even in the last ten fifteen years आपने एक मैसिव डेग्रेडेशन देखी, क्योंकि अगर हम अबरार का ही जिक्र करें, from doing concerts of Nach Punjaban Nach Majajan, आज वो क्या कर रहे हैं ज़िंदगी के साथ।
हम्म अब उनके नज़दीक या मेरे ख्याल में वो समझते हैं कि शायद ये उससे एक स्टेप अहेड आगे।
बट you feel कि पूरा मुल्क इस तरफ चला गया है ज़्यादा, क्योंकि अभी रिसेंटली भी किसी ने पोस्ट किया था, अबरार का एक कॉन्सर्ट हो रहा था किसी कॉलेज में, लड़कियां डांस कर रही हैं, लड़के डांस कर रहे हैं, और ये कुछ दस साल पुरानी क्लिप होगी।
हम्म हम्म
ऑलरेडी मुझे देख के लग रहा था ये शायद कोई और Pakistan है,
यार बात ठीक है आपकी, बिल्कुल ऐसे ही होता था। बल्कि मुझे याद है वो एक इंडियन सिंगर थे, क्या नाम था, सुखबीर।
सुखबीर तो हर मेहंदी पे आता था यहाँ पर।
यार वो तो इतना आता था, मुझे लगता था राबिया सिटी शिफ्ट हो गया वो।
हो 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 हो।
<laughs> वहीं से सीधा आ रहा है कॉन्सर्ट। वो टाइम स्टीरियो नेशन भी आया था यहाँ पर, तो उस दौर में हाँ यार वो बेहतर दौर था वैसे।
हाँ उधर कंट्री क्लब।
हाँ बेहतर बेहतर टाइम था वो। अब तो कौन, हाँ इब्राहिम मैडम आया था।
ब्राइन एडम्स आ गया, ब्राइन शहजाद रॉय उसको ले आया था।
हाँ
आप बताएं, सोच सकते हैं कि Bryan Adam, Bryan Adams of today would be like I don't know, अगर कोल्ड प्ले का कॉन्सर्ट हो जाए, मतलब इतना बड़ा स्टार वो कराची आया हुआ है।
यार भाई शायद वाकई में बिल्कुल।
मोबाइल भी चोरी हुआ उसका।
<laughs> चिन गया चिन गया।
<laughs> चल गया ब्रायन भाई ने बड़ा।
हाँ ब्राइन आओ। <laughs> उन्होंने नहीं बुला लिया गलती से, बुलाओ इसको।
सो, हाँ, आपको लगता है कि पिछले दस पंद्रह साल में भी हम बड़े पीछे चले गए?
यार हुआ ऐसा बिल्कुल, या शायद अम, कह लें कि किसी हद तक वो वो उन लोगों की डोमिनेंस ज़्यादा हो गई जो इस अरसे में यही थे, वो ज़्यादा हो गए। लेकिन वैसे वाकई में ये बात तो है, वो जो ईरा था वो बड़ा ज़बरदस्त था। और उसके अंदर अभी मैं देख रहा था उस पर यूट्यूब पे अलिफ एक प्रोग्राम आता था जियो का, उसमें इतनी प्यारे प्यारे टॉपिक्स थे, वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप हो सकें। वो बड़ा अच्छा टाइम था वो, बिल्कुल ऐसा, इसमें कोई शक नहीं है। और अब खो गया है वो कहीं, <laughs> खो खो गया है वो वो टाइम टाइम कहीं चला गया।
खो गया है मेरा चांद। सलमान हमीद ने मुझे बताया कि उन्होंने कॉस्मोस देखा था पीटीवी पर।
अच्छा
पीटीवी पे कॉस्मोस आता था और फिर उर्दू में ट्रांसलेट होके भी चला।
यार देखें आप,
आप सोचें कि आज के पीटीवी पर अगर क्लिप आ जाए कि इंसान कहाँ से शुरू हुआ था, बिग बैंग, अंसार अब्बासी को तो देखते ही हार्ट अटैक आ जाए फ़ौरन,
सवाल ही पैदा नहीं होता। ओ हो हो सकता है अंसार भाई ने बचपन में देखा हो वो।
तभी वो अंसार अब्बासी बने।
हाँ नहीं वो इसलिए पसंद नहीं करेंगे क्योंकि उसमें जब डायनासोर्स का बता रहे होंगे उन्होंने कपड़े ही नहीं पहने होंगे। देखें क्या ब्याह है ये, नंगा डायनासोर आ गया।
पेमरा क्या कर रही है, पेमरा क्या कर रही है, नंगे डायनासोर फास्ट बॉलिंग करा रहे हैं नंगे।
हाँ शेर नंगे आ रहे हैं यार, ये कोई तरीका है?
<laughs> ये उनकी शिकायत थी ना कि एक ऐड में लड़की बॉलिंग करा रही थी, ये उनकी मसला था कि <laughs> मुझे मत जज कीजिएगा, ये अंसार अब्बासी का घटिया दिमाग, ये बॉलिंग कराती है तो क्या हिलता है सब देखें, पेमरा कहाँ है, ये वो बातें बताओ यार।
हाँ हाँ देखो यार, वो एक दूसरे एक और साहब भी तो थे वो कोरिया मकबूल जान, वो वो भी <laughs> ओरियो भाई भी ये कह रहे थे, उन्होंने भी कहा था मेरे ख्याल में बॉलिंग कराते हुए, ओए ओए देखो इसने क्या किया है, अब बर्बाद कर दिया है।
ओरिया ओरियो शायद फिर उन्होंने कहा होगा
एक तो मुल्क दो मिनट में बर्बाद हो रहा है इनके नज़दीक।
ये कह रही है टिक पिक्स मत फेंका करो। नहीं तो ये अच्छी बात है ना ओरिया भाई, आप क्यों भेज रहे हैं? मुझे लगता है हाँ
वो कह रहे हैं पिक्स पे यकीन नहीं रखता मैं, डायरेक्ट आओ।
If nothing else I think औरत मार्च की ये तो अचीवमेंट है कि उन्होंने मेन स्ट्रीम नेशनल टीवी पर ओरिया मकबूल जान से डिक पिक्स बुलवा दिया और एयर भी हुआ।
यार देखे हाँ। बेचारी क्या करे यार वो? वो मतलब एक तो टाइम ऐसा भी था कि वो सारे भाई तो बारिश में एंजॉय करते थे, बहन छत पे भी नहीं नहा सकती थी कि बेगैरती है और इस तरह की बातें करते थे। अब <laughs> बेचारी ये भी ना करे यार।
इतना जो जिस तरह हम भी बात करें I think social media has made it a lot worse. So even ये जो कॉन्सर्ट्स वॉन्सर्ट्स हैं नॉट लाइक कि अभी नहीं होते बट अब मसला ये है कि अगर उसकी वीडियो आ जाए तो फिर सब पागल हो जाते हैं is this Islamic Republic of Pakistan.
हाँ वो मरी में कहीं डांस कर रहे थे, लेकिन वो स्टेप्स बहुत बुरे थे यार वो।
उधर उधर ऊपर ऊपर ऊपर।
<laughs> वो स्टेप्स बहुत बुरे थे, सही हुआ उनके साथ।
आप tik tok यूज़ करते हैं?
ये वाले कौन से स्टेप्स होते हैं?
वो आप करते नहीं है ना?
<laughs>
आपको मैं कराता हूँ फिर आपके भी यही आप आप दूर हैं।
वाह, मैं ही कहीं अपने सामने बच्चा ना आ जाऊं। <laughs> वाह वाह वाह।
हाँ आप दूर है उस दुनिया से। ये आप tik tok नहीं यूज़ करते ना?
नहीं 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 मैंने नहीं किया।
tik tok पे एक सम रीज़न किसी ने प्रोफाइलें बनाई हुई है डिफेंस पार्टीज।
अच्छा।
एक ही घटिया गाना है और एक ही घटिया स्टेप पे वो यूँ शफल कर रहे होते हैं और वो हर दसवां पंद्रहवा tik tok वही होता है कि उसी पे वही लोग डांस कर रहे हैं।
उसी
For private defence parties call this number.
हाँ।
छः दफ़ा कॉल किया उठाते नहीं है मेरा फोन।
हाँ, मेरी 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 दोस्त को किसी ने मैसेज किया था एक कि मैं लेडीज़ों का मसाज बहुत अच्छा करता हूँ।
क्या ये ये इंस्टा पे बहुत चल रहा है
डायरेक्ट आ रहा था वो, लेडीज़ों का मसाज बहुत अच्छा करता हूँ। वो मेरे ख्याल में किसी को ये लग रहा है कि इससे गेम ऑन हो जाएगा कि स्टॉप पे खड़े होना सर, लड़कियाँ उठा के लेके जाए।
मेरे ख्याल से। हमारे लौंडे हमारे लौंडे बोलते हैं हर चीज़ ट्राई कर लो, कुछ तो चलेगा ना, कुछ तो चलेगा।
हाँ
अब
भाई हमने सुना था कि वो जिगलोज होते हैं दुनिया में, <laughs> ठीक है, और वो ट्यूब स्टेशन के बाहर खड़े होते हैं और ये इस तरह से हमारे यहाँ मतलब उसकी जगह मालशी ने ले ली। उसके बारे में कितनी कहानी है।
हमारे यहाँ हर आदमी जिगलू है, क्योंकि अगर औरत को चाहिए वो सड़क पे किसी को भी रोक ले।
हाँ वो रेडी है बंदा।
मर्द के पास मना करने की कुव्वत ही नहीं।
हाँ ये कह गए हैं वो वो कह गए कह गए हाँ।
ये ये है उनकी लाइन, ये उनकी लाइन है।
यार तो इंतज़ार करेंगे मुझे कोई कहे तो मैं पहले ही बता भाई मैंने तो पहले ही कह दिया था, ये देख लो।
भाई मेरा तो खुला कंसेंट है।
हाँ मैंने तो पहले ही कह दिया था, मैं मना नहीं करूँगा।
मैंने तो तो जब ऐसे खलील जैसे आदमी हैं तो जिगलोस की हमें क्या ज़रूरत है?
हाँ <laughs> ऐसे ही है।
उनका कारोबार चलेगा कैसे जब सब तैयार बैठे हुए हैं। लोग इंस्टाग्राम पे इस तरह के भी मैसेज भेज रहे हैं, I am sub, you will dominate me, call me direct.
अच्छा वाह वाह हम सब
ओ भाई आप सब उम्मीद से आप कम समझ रहे हैं हमारे मुल्क को।
हम सब एक वो भी तो है, अखबार भी है, सारे लिबरल हैं, ये कितनी अच्छी बात है ना।
हाँ
अच्छा ये भी एक मसला है, लोग तारुफ भी अपना ये करा रहे हैं, मैं मैं लिबरल हूँ, <laughs> मेरा नाम असगर है, मैं लिबरल हूँ। ये क्या है?
हाँ
हाँ ये भी एक आ रहा
ये मेरे ख्याल से बस वो जिब्रान नासिर के जो सपोर्टर हैं वो ये अच्छे आदमी है यार, वो उसके उनके सपोर्टर्स इस तरह की बातें कर
है। <laughs> यार जिबरान भाई का क्या कहना है यार, बहुत प्यारे आदमी है। लेकिन जिब्रान भाई भी कहीं यही ना निकल आए आखिरी किस्त में।
सोचे ना आप।
ओए मैं तो असल में ये था।
हाँ हाँ मेरे ख्याल से होता है पावर थोड़ा पावर थोड़ा बहुत तो करप्ट करती है आपको।
जर्नी थी एक।
बट जिब्रान ने अच्छी बात की थी, मैंने उनसे पूछा कि यार प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो क्या करेंगे? तो उन्होंने बोला अगर मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया Pakistan का तो जो करने वाली चीज़ें वो तो हो चुकी हैं, वरना तो उन्होंने बनना ही नहीं है ना, जिस तरह के हालात है।
ओ वाह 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 वाह।
तो if Jibran became prime minister then कौम को थोड़ा बहुत शऊर तो आ ही चुका है।
गुड गुड गुड। ऐसे ही है। लेकिन उस बेचारे की ये है कि जर्नी है अभी लंबी, लगा हुआ है जवान, और उसको सपोर्ट करनी भी चाहिए जो थोड़े बेहतर लोग हैं दुनिया में।
तो ये जो लोग बोलते हैं ना कि what are our other options, भाई आप देखें जिब्रान एग्जिस्ट करता है, ए डब्ल्यू पी एग्जिस्ट करती है, लेफ्ट की जमातें हैं, इंडिपेंडेंट लोग खड़े होते हैं, Mohsin Dawar got to the assembly.
बिल्कुल ऐसे ही है।
आप देखें तो दिस रिडक्शन के बस जरदारी शरीफ और ख़ान हमारे ऑप्शंस हैं, ख़ान नहीं आया तो जरदारी शरीफ जो है कायदे आज़म का मज़ार भेज के आ जाएंगे,
हम्म। हाँ। हाँ, ये भी तो आ रहा है ना। और ऐसी ऐसी कहानियाँ सुना रहे हैं आपको जो एग्जिस्ट ही, मतलब ज़ाहिर है किसी न किसी हवाले से कनेक्शन होता ही है।
यही आ रहा है ना।
आप बहुत सारी चीज़ें, जर्नलिस्ट दोस्त होते हैं उनकी सोच, वो अब एक टेबल स्टोरी होती है एक, फलां ये वाक़या हुआ था और उसमें ये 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 इन्वॉल्व था, किसी से भी पूछ लो। <laughs>
हाँ बस
तो ये ऐसे ही है यार। क्या है?
मैंने अभी I was talking about Benazir's death, इतने लोगों ने मुझे गालियाँ दी, इसको ये भी नहीं पता कि बच्चे बच्चे से पूछ लो कि जरदारी ने मारा है। अबे बच्चे बच्चे को क्यों पता होगा, बच्चा बच्चा इन्वेस्टिंग सी I D खोल के बैठा है।
हाँ ये क्या है? नहीं तो वो ये ऐसे ही है भाई, टी टीवी के ऊपर ये शेख,
मैं गया नर्सरी, मैंने बच्चे से पूछा जरदारी मारा है, बोलता है गागा गुगू।
हाँ नहीं शेख रशीद जैसे एक जाहिल आदमी ने एक दफ़ा बोली भी है ना ये बात, इसका फ़ायदा जी देखें किसका हुआ है।
आ, तो उसने तो ये भी बोला था, क्या बोला था उसे बगैरत आदमी ने, आज ही बेनज़ीर कहती हैं कि मेरा एक पाँव सिंध में है, एक पाँव के पी में है, तो जी पंजाब दी ते मौजा ही मौजा।
हम्म
मतलब इस आदमी से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते?
ऐसे ही है। और ये अच्छा है कि उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं, उसकी इजाज़त ख़त्म हो रही है, <laughs> गलाज़त से भरपूर।
हाँ यार, वो तो लीनिएज ही ख़त्म, अनलेस हमें क्या पता, क्या पता पिंडी में
हाँ हाँ, लेकिन वो मामलात बहुत जो आए थे उसमें वो था भी मुश्किल काम, बहुत बहुत मुश्किल काम है वो।
कौन सा
<laughs> जो वीडियो आई थी, काम मुश्किल है वो
कभी मैंने नहीं सोचा था कि मैं मरने से पहले लाल हवेली देखूंगा।
यार। और मैंने लाल हवेली देखी, मुझे उल्टियाँ बहुत आई। बड़ी हिम्मत है भाई, ओह
जिसने लाल हवेली में खाना खाया वो वो उसको सितारा इतिहास, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस एक अवार्ड, उसने जितनी जमहूरियत के लिए कुर्बानी दी है ना,
वो बड़ी हिम्मत है भाई उसकी। उफ, तबाही तबाही कुर्बानी है।
बाकी तो बाकी तो
ओ हो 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 यार, काम बेचारी तो मुश्किल है वो। लेकिन चलो ये है कि वाकई में यार ये प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस वाला सीन होना चाहिए
असल निशान हैदर तो उसने लिया, सारे निशान, चार बैच लगे।
यार। हाँ उफ।
लोगों के भी बहुत ज़्यादा सवाल थे आपके, इससे पहले कि आप भाग जाएं लोगों के आपसे हम।
हाँ। यार बड़ी बात है यार,
हाँ, लोगों ने सवाल पूछे हैं बड़े आपके फैंस जो हैं ना हर जगह पे।
क्या कह रहे हैं सर फेसबुक पे?
Why is four man show archives not uploaded in full to YouTube in HQ?
ओए होए होए यार, वो पहले मेरे असल में वो प्रॉपर्टी ज़ाहिर चैनल की होती है, वो उनके अपने पास तो यकीनन होंगे, शायद हों, लेकिन वो कुछ थे मेरे ख्याल में, कुछ हैं पड़े हुए, कुछ हैं।
वो मेरे ख्याल से शूट ही आप आपकी लो क्वालिटी में करते थे, क्योंकि जो अपलोड भी होते वो भी ब्लरी ब्लरी इस तरह से अपलोड हुए हैं।
हाँ कुछ ले कुछ हैं और बड़े अच्छे अच्छे हैं। हाँ वो बस वो चैनल की प्रॉपर्टी थी उस वक्त, यूट्यूब का फैशन ही नहीं था।
हाँ,
यूट्यूब में देखते थे सिर्फ कुत्ते, उस पर देखा करता था, मुझे अच्छी तरह याद है, डिफरेंट ब्रीड्स।
अच्छा हुआ सिर्फ अच्छा हुआ सिर्फ यूट्यूब पे कुत्ते देखते थे आप, वरना तो
हाँ वही ऑप्शन था ना वो, वही सेंट बर्नार्ड और ये और वो और न्यू फाउंडलैंड, वही एक हमारे पास थी, वो उसकी वीडियोस आती थी, वो मैं बड़ा देखा करता था वैसे।
हाँ लोग तो उनकी स्टाइलिंग वगैरह भी ना, डॉगी स्टाइल वीडियोस जो हो रही होती थी, कोई बाल काट रहा है, हाँ हाँ बिल्कुल, बाल कोई काट रहा है उनकी, पूरा उनका कंपटीशन होता है ना, सबसे अच्छा स्टाइल हुआ हुआ कौन सा कुत्ता है, ये वो करते हैं वो, स्पेशली छोटे कुत्तों को तो बहुत स्टाइल करते हैं।
वो आ रही है कि यूट्यूब पे थी वो? हाँ कॉम्पिटिशन कौन सा कह रहा है, बिल्कुल ऐसे बड़े तेज़ हैं वो तो, चप्पल नहीं छोड़ रहे। <laughs> कसम से छोटा कुत्ता और छोटी मिर्ची भाईजान, बहुत खतरनाक।
<laughs> हाँ, मैं तो किसी घर में चला जाऊँ ना, छोटे कुत्ते हैं, मैं चप्पलों पे थैलियाँ बांध देता हूँ,
ऐसे ही है बिल्कुल, खरगोश से ज़्यादा एक्टिव है वो
चप्पलों को मज़ा ना आए, ना माफ़ करें। Talk to him about the Ahmed Raza Kasuri episode in Four Man Show. It was utterly hilarious. क्या था उस एपिसोड में?
यार, पता नहीं, लेकिन अच्छा था वो, अच्छा था, अच्छा बहुत ज़बरदस्त थी जी, मैं कहता हूँ बहुत ज़बरदस्त थी वो।
बहुत अच्छी एपिसोड थी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी थी। Ask him, did Samina Peerzada get angry after his show with Tabish on TBH?
अरे उसके बाद मुलाकात नहीं हुई। <laughs> एक दफ़ा हुई है उनसे मुलाकात, बड़ी अच्छी खातून है वैसे वो, और काफ़ी वो सेंसिटिव भी हैं वैसे बाय the way. उनसे बात करके अंदाज़ा हुआ कि बहुत, तो उन उसके बाद उनसे मुलाकात हुई नहीं वैसे तो।
उन्होंने देखा भी नहीं होगा यार।
हाँ मेरा नहीं ख्याल।
आप उनके साथ बैठ जाएं तो वो नहीं सुनती।
हाँ <laughs> वही बोल रही होती है।
हाँ, दूसरा शो करता है, आप कैसे फिल्म में आए? और मेरे वालिद का जब इंतकाल हो गया तो मैं घर पे अकेला था, फिर मेरी बहन मर गई, मेरी माँ मर गई। अच्छा अच्छा, गर्लफ्रेंड्स का बताओ।
हाँ
बोला बे भाई क्या हो गया है, क्या हो गया?
<laughs> यार क्या अभी तो दुख वाली बातें हैं अभी तो।
हाँ, does he does he vote and if yes then why, especially when it's all rigged, need a comedian's perspective.
आ, किसको वोट किसका था?
किसको करते हैं वोट? अगर करते हैं तो क्यों करते हैं?
हम्म हम्म
जब सब रिग्ड है तो क्यों वोट कर रहे हैं आप?
नहीं ये किसने कहा?
ये पूरा सवाल है हसन बिलाल का।
हाँ
क्या वोट करते हैं? अगर करते हैं तो क्यों करते हैं?
वोट करते हैं। देखें ये मेरी एक ज़ाती, <laughs> ये भी तो है, ये मेरे एक ज़ाती एक वो है, मैं क्यों बताऊं कि मैं किसको वोट करता हूँ? आप ये नहीं चलने देगा।
टटन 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 हम्म,
लेकिन मैं भी वैसे इन्फ्लुएंस हुआ हूँ तो मैंने भी उधर ही वोट दिया जिनके ये मानने वाले हैं। <laughs> इस सवाल से ही पकड़ा गया ना बंदा।
मैंने भी दिया, मैंने भी ये गलती की है ज़िंदगी में।
हाँ। बस इंसान देखो गलतियों से ही सीखता है, लेकिन ये कंजर नहीं सीखेगा कभी भी।
गलतियों से सीखता है।
<laughs> यही हुई रहेगा।
<laughs> नहीं देखिए, लफ्ज इसमें इंसान था, इंसान गलती से सीखता है, यूथ यहाँ नहीं सीखता।
ये पता नहीं किस उम्मीद पे जी रहा है। हाँ। हाँ, वो नहीं, हाँ नहीं नहीं।
<laughs> इफ ही कुड हैव, अच्छा तो why are they not doing a show on mainstream TV channels and were they forced out of TV channels?
आ, इसमें कुछ हकीकत है। <laughs> ऐसे ही हुआ था, वो एक शो कर दिया था, उसके बाद बड़े मसले मसाइल हुए। तो मतलब कई ऐसे लोग हैं, हम उनके बारे में बिल्कुल अच्छा गुमान रखते हैं कि उनको अच्छी तरीके से ट्रीट किया जाए। तो काफ़ी सारे लोग <laughs> इन्वॉल्व थे कि यार ये ज़्यादती कर रहे हैं और ये नहीं होना चाहिए और फ़लाँ। तो ऐसे ही हुआ था। तो अब ये है कि मामलात खुल रहे हैं, एक अरसा बिल्कुल ऐसा ही था बैन, लेकिन वो उस तरीके का नहीं था, वो ऐसा था कि मतलब फ़ोन करके कि यार हमारे मुखालिफीन को आपने क्यों रखा हुआ और ये वाला था।
बहुत हाय, पूछ लें इमरान खान की सपोर्ट करना क्यों बंद की, और मुदस्सिर पूछ रहे हैं why is he so anti Imran do, pro Imran do क्यों होना चाहिए भाई, ऐसे शौक ही नहीं पाले चप्पल वाले।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही।
क्यों छोड़ दिया आपने खान साहब का साथ?
बस वो हर अकेले आदमी ने छोड़ दिया तो हमने उनको देख के छोड़ा। फिर हमज़ा का है वैसे बाय द वे, हमज़ा अब्बासी।
उसने तो सात आठ नौ दस सब छोड़ दिया
हाँ वो तो बेचारा नज़र भी नहीं आया, कहाँ गया यार वो। मेरी नंबर तो है मेरे पास, मैं करता हूँ उससे राब्ता कि यार किधर मुसल्लत कर दिया मैं।
मेरे ख्याल से। अमेरिका जाके उनका थोड़ा अमेरिका जाके उनका दिमाग खुल गया। वो गांधी साहब के इंस्टीट्यूट में है ना, डैलस में, वो गांधी साहब से पढ़ रहे हैं, तो वो फिर
अच्छा, उन्होंने एक्टिंग भी मेरे ख्याल में छोड़ दी थी। अच्छा नहीं, खैर वो एक्टिंग करते भी तो नहीं थे।
उनका भी
<laughs>
तो अब वो मेरे ख्याल से अगर वो गांधी साहब से पढ़ रहे हैं तो अब उनके खुद की ऐसी राय होगी जिस राय पे पाँच साल पहले का हमज़ा अली अब्बासी कुफर के फतवे दे दे।
हाँ यार <laughs> बहुत आला।
या और आई एग्री विद यू, कौन अक्लमंद आदमी है? Who would you say is an intelligent person who supports PTI right now? I can't think of a single person.
आ, मेरे ख्याल में मैं अगर आप मुझसे कहते हैं ये जमील फारूकी <laughs> बहुत आकिल
Sami Ibrahim, Imran Riaz Khan, Arshad Sharif.
यार बस। हाँ हाँ नहीं, ये अच्छे जो असल जर्नलिस्ट हैं उनको इंटरव्यू को देख के फारिग क्यों नहीं करते एक ही दफ़ा? इतने बड़े लीडर हैं तो हमेशा करते रहते हैं यार।
What went wrong with BNN?
यार वो बस उसका टाइम हो गया था पूरा, और ज़ाहिर पूरी ज़िंदगी थोड़ी कर सकते हैं। क्या करते हैं हम, BNN करते हैं तो उसका हाँ, तो फिर वो उसका टाइम वाकई में हो गया था।
पैसा पैसा आ रहा है भाई, बूस फिर क्या चाहिए?
और भी इश्यूज़ थे उसमें काफ़ी कि यार ये करो वो करो, लड़कियां डालो और एक्स वाई जेड, तो वो ज़ाहिर है उस तरीके से करना नहीं था।
2014 पुलिस इंसिडेंट यही है वही है।
हाँ वही वाला, वही वही।
अच्छा चलिए। Please ask him why he makes his hatred for Khan Sahab so obvious. I'm a fan of his comedy, but his carelessness makes me uncomfortable.
but के बाद असली जुमला है।
भाई तो आप मतलब comedy देखें वो आपसे मतलब कोई शादी थोड़ी कर रहा।
<laughs> हाँ सही बात है। अच्छा ये भी एक मसला है कि जैसे मेरा एक दोस्त कह रहे हैं देखो ना ये बिलावल का करते हैं ना उसका। अबे भाई यही करके तो यहाँ तक पहुँचे हैं, अब तुम्हें ये क्यों समझ नहीं आ रही?
वो आर्काइव नहीं अपलोड कर रहे हैं ना वो अपलोड कर दें तो फिर आप लोगों को समझ में आ जाए।
हाँ भैया देखे यार। हाँ
Why does he look like he is never showered?
ओए होए होए, अच्छा ये देखो <laughs> मसला है, कपड़े इस्त्री भी नहीं हुए हुए, ये देखें।
भाई ये जौहर में रहते हैं वहाँ पानी आता है। <laughs> ये हमारे मसले हैं। <laughs>
किसी दिन आप आ जाएं टाइम निकाल के साथ ही दोनों
नहा लेंगे।
अपना सुकून से नहा लेंगे क्या?
दोस्त हम कराची में रहते हैं हम रास्ते में नहाते हुए आते हैं।
वाह
आ, आपका फेवरेट कैरेक्टर कौन है प्ले करने?
यार काफ़ी सारे हैं वैसे, अब मतलब हैं काफ़ी सारे हैं।
मतलब
सभी अच्छे हैं, सभी अच्छे हैं, हाँ सभी अच्छे
इसका सबसे मजा आता है आपको। उस पर क्या था क्या था तकिया तकिया रखते हो?
सारे अच्छे हैं, ये भी अच्छा है। ठीक यार हाँ उसका बनाया बनाया मैं मामलात बनाया मैं।
हाँ फिर तो मजा आता होगा ना।
नहीं तकिया मैं रख रहा हूँ उनको कैसे मजा आ रहा है? लेकिन ये भी है कि देखें आप यार मज़े लेने के लिए तकिए भी रखने पड़ते हैं
अच्छा मज़े की बात ये उनके सपोर्टर नहीं नाराज़ होते या तो वो देखते ही नहीं है या तो वो देखते ही नहीं है।
यार। वो बड़े चिल लोग हैं वो, मैं बता रहा हूँ आपको, ये ये यही है ये सारा गेम।
हाँ वरना तो सबसे ज़्यादा उनको सड़ना चाहिए।
हाँ वो लोग नहीं, कभी भी नहीं। इनके एक आध बंदे से मेरी बात हुई थी वैसे, नहीं नहीं है, और वो बड़े डिसेंट लोग हैं यार, और वो इस लेवल के <laughs> डिसेंट हैं कि मुझे लग रहा है झंडा भी चेंज कर देंगे अपना कुछ अरसे में, हम डी का लोगो बन जाए।
या तो उनको ट्विटर उनको ट्विटर मिला नहीं अब तक। अच्छा।
लेकिन नहीं वो है कि क्या नाम है, अच्छे हैं ये लोग बाकी में बहुत अच्छे हैं। और मेरे काफ़ी दोस्त हैं जो इनकी पार्टी के सपोर्टर हैं और बड़े बेहतरीन अंदाज़ गुफ्तगू और सारा कुछ, कम अज़ कम इनसे बहुत बेहतर है। इनसे मैं समझ जाए आप किसकी बात हो रही है।
ना इन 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 जो है ना इन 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 रान जो है सो ये स्क्रिप्टिंग
हाँ जाहिलों से। हाँ। हाँ अच्छा ज़्यादातर वैसे ये बाहर से आए, अगर हम इसी को मौजू बना लें, ये बाहर वाले भी ऐसे ही हैं बेचारे, वो बहुत जज्बाती हैं, वो बहुत अजीब हैं, और जज्बा और ये देखो और ये उनको लग, लग रहा है कि सिर्फ जुल्म हुआ है इस मुल्क में और एक ही आदमी जो ठीक करेगा।
और मैं तो अगर वाकई जहन हो इनको तो चाहिए हमसे माफ़ी मांगे क्योंकि इन्होंने रोना डाला कि पचास साल से मुल्क जो बर्बाद कर रहे हैं खान एक ऑल्टरनेटिव आ रहा है।
हम्म हम्म
अब खान आके बोल रहा है असल में तो मैं इन्हीं का बंदा था।
हाँ देखो यार
जो पचास साल मैं तो इन्हीं का बंदा था। तो फिर
बिल्कुल ऐसे ही है।
जो चालीस चालीस साल मैथ कर दे भाई मुझे।
पंजाब का सबसे बड़ा चोर अब कभी बुला रहे हैं, हर चीज़ उल्टी हुई है।
चीफ मिनिस्टर I don't know पढ़े लिखे लोग जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं वो जब देखते हैं कि मैं खड़ा हूँ, मेरे साथ शेख रशीद खड़ा है, समी इब्राहिम खड़ा है, इमरान रियाज खड़ा है, आपको लगता है कि हाँ हम सही तरफ हैं।
हाँ। फिर ये वैसे एक एक, एक टेक्निकल चीज़ भी है, वो पढ़े लिखे ज़रूर होंगे अपने उसके अंदर उनकी डिग्री शिग्री सब है, लेकिन ये एक एनालिटिक माइंडसेट भी तो एक अलग चीज़ है ना।
मतलब ज़रा अपनी सफ़ों में तो देखें।
वो शायद इतना अवेयर नहीं होते इन चीज़ों से, फिर नए आए हैं इस सारी फील्ड के अंदर।
That's what I think is the main reason कि जब आप देखते हैं लोग जो डेली कनेक्टेड नहीं होते ना,
हाँ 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 ऐसा ही है।
उनको लगता है कि हाँ सब चीज़ें अच्छी चल रही थी, फिर पीडीएम की हुकूमत आ गई तो चीज़ें बर्बाद हो गई।
हम्म।
वो डेली नहीं देखते क्या क्या। अब जिस तरह ईसीपी का जजमेंट है, जजमेंट नहीं पढ़ा किसी ने, उनको क्या लगता है अच्छा फॉरेन फंडिंग है, वो तो असल में pakistani कंपनियां थी।
हम्म।
नहीं भाई, तेरह अकाउंट थे जो छुपाए गए, वो इन्वेस्टिगेशन में मिले।
हम्म।
फिर पता चला सीनियर पीटीआई ऑफिशियल्स जो हैं वो डोनेशन ड्राइव करते थे और अपने अकाउंट में मंगवा लेते थे और वो अकाउंट डिक्लेयर्ड नहीं थे।
हम्म। ठीक है।
And senior party leadership was aware of those accounts. अब ये बातें लोगों को थोड़ी समझ में आएंगी, वो पढ़ते फॉरेन फंडेड, उसको आपने प्रोपागेंडा करके ख़त्म कर दिया कि ये झूठ है।
हम्म। हाँ, फिर वो ये कि अगर आपने दूसरे वालों ने इस सारी चीज़ को अवाम तक पहुंचाना ही है तो उसके लिए ख़ास एक तरीक़ेकार है, ख़ास लफ्ज़ हैं जो लोग रिलेट करते हैं, समझते हैं, वो उसी में ही चलता रहता है सब कुछ।
बाकी
ये बड़ा लैक करते हैं और ये इसमें बेहतर है वैसे, ये लोग बेहतर है।
बहुत बेहतर है सोशल मीडिया में। बाकी पार्टी जो हैं वो असल में उनको नहीं समझ में आती कि चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
हाँ, बहुत बेहतर। हम्म।
उनको लगता है अच्छा पावर कॉरिडोर्स में और you know constituency politics में हम जीत जाएंगे।
हम्म।
जो ईसीपी का जजमेंट है ना, अगर वो नवाज शरीफ या जरदारी के ख़िलाफ़ आता तो हफ्ता वायरल होता, तेरह अकाउंट चोरी गए, तेरह अकाउंट पकड़ी गए।
हम्म। ऐसे ही बिल्कुल है। और वो ये एक बात बताऊँ, ये नेचुरल है इनका तो सारा सिस्टम सोशल मीडिया पे, बाकियों को इसको तरफ देखने की ज़रूरत है कि उसमें अगर आप कैटेगराइज करें तो गालियों वाले को हटा दें अगर, कि वो तो एक अलग ही है, उसको वो बड़े तरीके से एक है जो उन सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है वो काउंटर करते हैं और उनकी पुरानी चीज़ें ला के इसने तो ये कहा था और ये हो गया और फलां। एक है जो उनको प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं कि देखें कितना अच्छा काम किया। तीसरा वो गाली वाले हैं, वो वैसे ज़्यादा <laughs> डोमिनेट करते हैं, लेकिन ये एक तरीके वो नेचुरल चल रहा है, I don't know कैसे, लेकिन अगर आप गौर करें तो ये ऐसा ही है।
उसमें भी दूसरी तरफ के भी लेयर्स हैं ना कि khan साहब आकर कहेंगे कि ये चोर है, ठीक है ये चोर है।
हम्म।
शहबाज गिल आकर कहेगा ये कंजर है।
हम्म।
जो ट्रेंड होगा वो होगा ये दल्ला है।
हम्म।
सो वो एक लेयर्स होती हैं।
जो कि बात ठीक है।
जो सच्ची बात है, मैंने खुद उसको हायर किया हुआ है। <laughs> आता है हफ्ते हफ्ते दिन मैं अगली दफ़ा मिलवाऊंगा आपसे।
तो वो एक लेयर्स हैं कि ऊपर से सिग्नल आता है और फिर पूरी टीम तैयार बैठी है कि अच्छा ये टारगेट मिल गया है हमें ऊपर से और अब चढ़ जाओ सारे।
हम्म। बिल्कुल। यार हाँ ये है। कई लोग बेचारे वैसे दिल बर्दाश्ता भी हुए हैं। मैंने कहीं ऐसे एक मेरी शुरू से काफ़ी एक बंदा था उसको मैं वो देखता था वो नज़र नहीं आता। कहता मैं जो ना मुझे मैं डिप्रेस हो गया हूँ कि मैं ये समझता था कि ये तो सारे यूँ हैं और ये ठीक है तो अब उसको ये नहीं हुआ कि ये सारे ऐसे थे। उसने कहा ये भी यही निकला तो लिहाजा कोई ठीक नहीं है।
तो खान साहब ने अब आके खुला बोल दिया कि I S I मुझे आकर कहती थी ये लोग ऐसे हैं, मैं आगे उसको कह देता था।
तो हम्म।
तो अब समझ जो आनी चाहिए वो लोगों को ये है कि अच्छा भाई सिविलियन
अभी आप देख लेना कि ये प्रायोरिटी पता चल जाती है अभी इतनी बड़ी कुदरती आफत आई हुई है और उसके अंदर आप जलसे और इस सारी तरफ तो ये लोगों को भी समझना चाहिए कि जज्बातियत से निकल के देखें ऐसा नहीं है ये मुल्क जो है वो उसमें बेचारे लोग यार कितने परसेंट लोग बेचारे बेघर हो गए। और ऐसे हालात में जब आपको ये सब कुछ देखना चाहिए और एक कह लें कि यूनिटी का वो करना चाहिए उसके अंदर आप दूसरे को जो है वो टारगेट कर रहे हैं ये इस तरह नहीं चलता। लोग जो हैं अगर आपको सपोर्ट भी करते हैं तो वो इस चीज़ को फिर वो आप देखें ना कितना बुरे हालात हैं और उसके अंदर अगर आप ये सारे कह रहे हैं और किसी को चोर और ये कह रहे हैं और अपना आप कौन किसके पास इतना फजूल टाइम है जो आपकी ये वही दस पंद्रह साल पुरानी जो है स्टूपिडिटी वाली चीज़ें सुनेगा। ऐसा नहीं है भाई अब आपको चेंज करना चाहिए अगर आप
एंड it's just जो बातों पे अटैक करना है ना। अभी मैंने बोला कि भाई फंड रेजर खान साहब कर लो, खुदा का वास्ता है, ठीक है, लोगों का फ़ायदा हो जाएगा। अब मुझे पीटीआई वाले किस बात पे अटैक कर रहे हैं, ये देखो ये इमरान खान को बुरा भला बोलता है, now he is begging him to do a fund raiser.
हम्म।
मैं कौन हूँ भाई? अगर मैं खान साहब मुझे अगर अभी कहें कि यार शहजाद तू भीख मांगते हुए मुझे वीडियो बना दे, फंड मैं बना दूंगा, मेरा क्या जाता है, मेरा थोड़ी कोई ईगो है।
हम्म।
अगर खान साहब के फंड रेज करने से मिलियंस रेज हो जाएंगे और लोगों की मदद हो जाए, मेरा क्या जाता है यार।
यार वो बड़ा
It's great for Pakistan, do it for Pakistan, don't do it for me.
यार
ये क्या बात हुई, नहीं मेरा ईगो हर्ट हो गया, मुझे बुरा भला कहते हो, अब मैं लोगों को मरने दूंगा, अब मैं फंड्स नहीं रेज करूँगा।
यार बिल्कुल ऐसे ही कल का वाक़या देखें ज़रा आप। आतिफ तौकीर ने एक ट्वीट की थी।
कभी कभी आसमानों से आंखें में मेरा अजाब मुनाफिकों के चेहरे से नकाब उतारने के लिए भी उतरा करते हैं।
आता है हाँ। नीचे क्या बोला बंदे ने?
आतिफ तौकीर तुम शक्ल से पक्का हरामी लग रहे हो, बगैरत के बच्चे हर ट्वीट इमरान खान के खिलाफ कर रहे हो।
हाँ? यार उसने कोई ऐसी बात ही नहीं की।
और आफ्ताब खान जिन्होंने रिप्लाई किया है उनकी प्रोफाइल पिक्चर है कायदे आजम सिगरेट पीते हुए।
यार देखें यार उसने नॉर्मल बात की वो उधर ले आया।
उसने आगे बोला तल्ले। मैंने आपको बताया है ना कि जब मैंने वो फ्यूल इंक्रीज़ हुई थी तो मैंने एक तीन पेज का पोस्ट लिखा कि यार ये आईएमएफ की डील साइन हुई थी, ये वजूहात हैं फ्यूल इंक्रीज़ की, ये पिछली गवर्नमेंट ने फ्यूल सब्सिडी गलत दी थी, ये बजटेड नहीं है। नीचे किसी ने रिप्लाई किया हाँ ये बातें तो सही हैं पर तेरी शक्ल लंड जैसी है।
यार देखें
अब इस लॉजिक से मैं कैसे आर्ग्यू कर सकता हूँ?
<laughs> ये तो बिल्कुल डायरेक्ट ही एक हमला हो गया नहीं <laughs> और आपको समझ रहे हैं एक ऐसी चीज़ से मिला दिया गया।
हाँ।
जबकि
टर्माइट्स जो हैं वो कहीं और है, तो फिर बंदा इनसे क्या ही बात कर सकता है।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही। यार हकीकत बात है ये। ठीक है
छोड़ें इनकी बातें, अपनी ज़िंदगी की कोई बात बताएं, फिर हम उस पर इख्तिताम करते हैं। कोई वाक़या कुछ आप अवाम से वो मैसेज देना चाहेंगे इख्तिताम करने से पहले?
यार ये बड़ा मसला है ये। <laughs> आवाम को क्या कि मैंने खुद क्या किया है जो मैं उनको नसीहत करूं।
क्या नहीं किया आपने? इजी लेते हैं आपको लोग। कितना हो, दो हज़ार पाँच में आया था फोर मैन,
आ, यार मेरा हम सात सात शायद दो हज़ार सात में।
पंद्रह साल तो हो गए यार, खुदा का खौफ करें।
हाँ
क्या नहीं किया उन पंद्रह सालों में आपने?
बस बड़ा कुछ किया यार और आखिर में बड़ी गालियाँ खाई।
जमा कर लिए हैं मैंने।
<laughs> लेकिन ये है कि वो बस
ये करेंगे आपके इंतकाल पे सब ट्वीटें पढ़ेंगे हम, बहुत अच्छा आदमी था, दल्ला पहले नंबर का।
हाँ मरहूम बहुत अच्छे थे। <laughs> दादी दादी। हम्म।
अब उसी दादी, ये आपने जाते हुए ये उनको डीएम करना है, जा रहा हूँ तेरी दादी से मिलने,
हाँ कोई मैसेज है तो बताओ, मैं डायरेक्ट ही वहाँ जा रहा हूँ जो वजह बनी है तेरी आने की।
जहन्नुम में मिलूंगा उनसे।
यार बेचारे मासूम।
जो चले गए उनको क्या बुरा कहना। कोई कोई आप जाते हुए कौम को मैसेज देना चाहेंगे?
नहीं कौम को मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि देखें हम सबको एक दूसरे का ख्याल रखना है, देखभाल के गालियाँ देनी है <laughs> इनबॉक्स में, ये ना करें। नहीं आ, बस सही है जो जा रहा है, सही सही चल रहा है, सही हो रहा है जो
आप ज़िंदगी में खुश कैसे हैं?
आ, ये मेरे ख्याल में टेम करना पड़ेगा खुशी को।
नहीं आप खुश हैं कि कैसे हैं ये लोगों बताएं, किस तरह खुशी लाई ज़िंदगी में?
यार बस ऐसे ही है, यूज टू हो गए इन चीज़ों के। नहीं खुशी मतलब ये है कि अपने इंटरेस्ट की चीज़ें देखते रहते हैं, उन्हीं लोगों से मिलते हैं, शायद इस वजह से। वैसे इतना तारी नहीं करते, सच्ची बात है।
क्या नहीं करते?
वो जो एक अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं ना कि यार ये हो रहा है यार, हाँ तो हर चीज़ को इसी तरह ही देखते हैं।
आ, तारी नहीं करते अपने ऊपर। हूँ गुड ना, I think to keep it grounded with family, good friends, good food, good चाय।
हाँ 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 ऐसे ही ऐसे ही। हाँ चाय पिए, कुत्ते पालें।
कौन से कुत्ते आपके?
<laughs>
वो इंग्लिश क्या है वो?
स्प्रिंगल स्पैनियल
इंग्लिश कुत्ते हो ना, अंग्रेज़ कुत्ते पाले हुए हैं आपने,
यार अंग्रेज़ कुत्ते। हाँ आपको तो पता है ना उनका फिर इंग्लिश का तो इम्पैक्ट है ना हम पे, उन पे।
इम्पोर्टेड।
हमारे लीडरान भी जब तक वहाँ से ठप्पा लगा के ना आए, जिब्रान को भी चाहिए कि वहाँ से पढ़कर आए।
हाँ आप देखें mustafa भाई के कुत्ते वहाँ ट्वीट करें आप इम्पोर्टेड डॉग्स नामंजूर।
<laughs>
Thank you sir आपने हमें इतने साल हंसाया रुलाया।
यार हम दोबारा दोबारा आएंगे, बड़ा मज़ा आया।
हाँ तो कहता हूँ इसको रेगुलर हम कुछ कर रहे हैं ना प्लान हम अब आप आप अब murtaza chaudhary का मैं पत्ता काट रहा
हम बिल्कुल कर रहे हैं, हम साथ कर रहे हैं चीज़ें। <laughs> यार बड़ा मज़ा आया आपके साथ अभी जो हमने चीज़ की वो देखेंगे कुछ टाइम में।
हूँ। आएंगे जब।
हाँ बहुत मज़ा आया। और आ, मतलब क्या ज़बरदस्त ह्यूमर है आपका, इतने एजुकेटेड आदमी हैं आप, इतनी चीज़ें आपने, और हमारी जो ऑफ द कैमरा कितनी क्या कुछ बातें नहीं हुई, तो आप जो है ना ठीक सिमत में खड़े हुए मामलात की।
अरे सर क्या हो गया यार? मैं अभी आ, शो आया नहीं तो खुल के मैं बातें नहीं कर रहा लेकिन बहुत मज़ा आया बहुत ज़्यादा मज़ा आया और आपसे मिलकर आपकी इज़्ज़त जो है वो बहुत ऊपर चली हाँ नहीं लेने का दिल चाह रहा है बहुत ही ऊपर चली गई बहुत ही ऊपर चली गई।
बहुत मज़ा आया यार, ऐसे ही करने का दिल नहीं चाह रहा। <laughs> यार
मतलब आप देखते हैं आपको लगता है ईगो होगा लेकिन आप मतलब इतने funny इतने मतलब मैं आप साथ ही बैठा हुआ था मैं तो गिर गया था कुर्सी से हंस हंस के।
यार बड़ा मज़ा आया वैसे।
बहुत मज़ा आया बहुत मज़ा आया। बैक स्टेज भी बहुत मज़ा आया आपके साथ काम करके भी बहुत मज़ा आया पूरी टीम के साथ बहुत मज़ा आया। मैं अगेन डिटेल्स नहीं दे रहा कुछ लोगों को या तो बता दें <laughs> कि कौन कौन है उसमें बट सारे ही लोग जो हैं incredible people incredibly nice people and incredibly talented.
हाँ। वो हाँ।
इंशाल्लाह काम आप लोग देखेंगे। वही जो हम अनवर मोइन अख्तर की भी बात करते हैं ना, अनवर मैं भी अनवर पे आ गया हूँ, अनवर मकसूद साहब और मोइन अख्तर साहब की बातें करते हैं।
हाँ।
ये इस तरह का एक आइडिया होता है कि, और ये बुशरा अंसारी ने बहुत अच्छी बात की थी कि उनसे किसी ने पूछा कि वो वक्त चला गया, वो वाली बात नहीं है। उन्होंने बोला हर वक्त के अपने लोग होते हैं और उनकी अपनी बात होती है।
वेरी गुड।
ठीक है, ये <laughs> आप बस नॉस्टैल्जिया में ना आ रहे हैं और उसी में मरते ना आ रहे हैं कि अनवर मकसूद और मोइन अख्तर वाले नहीं भाई, हर या अगर लोग देख रहे हैं डकी भाई को लेट से, ठीक है, मुझे पर्सनली नहीं पसंद बट लोग देख रहे हैं, अब आप कंपेयर नहीं कर सकते अनवर मकसूद मोइन अख्तर को डकी भाई से।
नहीं, चेंजेस को एक्सेप्ट करना चाहिए बंदे को। हम्म
You can't.
hmm बिल्कुल सही बात।
Every generation has their own person that they follow.
हर जनरेशन का एक अपना अनवर होता है।
मेरा तो रटोल है।
<laughs>
<laughs> Thank you so much Mustafa Chaudhary. इंशाल्लाह आप लोग हमें बहुत ज़्यादा देखेंगे और कोई बात बुरी लगी हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हमें क्या फ़र्क पड़ता है, कोई नहीं।
बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ, हमें तो कोई नहीं पड़ा। <laughs> कोई भी बात बुरी लगी आप हमें गाली दे के अपने उस बात को जो भी आपको बुरी लग रही है उसको ठीक कर लें।
आप आप हमें मेरे ट्विटर हैं बहुत जल्द।
आप हमें देख सकेंगे। अच्छा ये क्यों होता है कि यार ये मतलब सब्सक्राइब करेंगे लेकिन बेल आइकन को आपने ज़रूर दबाना होता है। ये मेरे ख्याल में उसके साथ लिखा हुआ आ रहा है उसमें प्रोस्पेक्टस जो है ना उसका उसमें लिखा है बेल आइकन का ज़रूर बोल।
ये उसमें वो सिखाते हैं ना जो how to become YouTube millionaire, बेल आइकन आप लोग ज़रूर दबाइए।
हाँ हाँ
तो हमारा भी दबा दीजिए बेल आइकन।
अच्छा ये बताएं आपसे सवाल ये है, वो शफात ने ही पूछा था कि ये जो बर्गर लोग हैं बॉलीवुड क्यों नहीं देख रहे?
जी। कितना बॉलीवुड देखता हूँ। आपका कौन है फेवरेट?
आप बॉलीवुड में सारे अच्छे हैं यार।
हम्म। आपका
अजय देवगन वो भी हीरो आ सकता है।
आपने वो किसी ने फसी ज़का ने बड़ी अच्छी बात की। वो अजय देवगन कुछ पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ कह रहा था, तो फसी ज़का ने ट्वीट किया कि अजय देवगन के दो ही दुश्मन हैं, pakistani और फिल्म क्रिटिक्स।
<laughs> हाँ यार नहीं, वो वैसे Pakistan आ चुके हैं बाय the way.
Ajay भाई किसी को पता नहीं चला,
हाँ अजय भाई एक फेस्टिवल में आए थे दो तीन दिन के लिए और वो आ,
किसी को पता नहीं चला, वो सड़क पे चल रहे थे, किसी ने लिफ्ट नहीं कराई।
नहीं नहीं वाकई में आए थे, वो आए थे और वो मैंने कहा छोटा बैग लेकर आए होंगे और सर्दियाँ थी तो स्वेटर ऊपर ही रखे होंगे, उसने कौन सी जैकेट पहनने नहीं।
हाँ
नहीं अजय भाई आए थे।
अजय भाई पसंद है आप एक्चुअली।
हाँ नहीं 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 आसा, वो भी अच्छे हैं, सारे ही अच्छे हैं यार। अभी तो बहुत अरसे से मैंने कोई देखी नहीं फिल्म, मगर तो
पहले ही बताते हैं तो मैं आपको बताऊँ ना कि मुझे बॉलीवुड का मैं कितना फैनेटिक्स हूँ।
यार मुझे अंदाज़ा है हॉली बॉली लॉली तीनों के। <laughs> तो
आपको कौन पसंद है बॉलीवुड में?
मैं मैं कह रहा हूँ ना सब सब अच्छे हैं, अच्छे आ, यार पीके अच्छी थी वो बहुत, हाँ वो तो अच्छी थी।
अच्छा मूवी कौन सी आपकी? हाँ अभी तो बहुत रिसेंट आप चल रहे हैं, यही आप डॉकिन शॉकिन जो है ना उस फलसफे पे चल रहे हैं।
और <laughs> वो और अब यार डॉक्यूमेंट्रीज देखने में सच्ची बात है बहुत मज़ा आता है, तो वो मैं मुख्तलिफ़ चीज़ों पे देखता हूँ और एनिमल किंगडम को बड़ा पसंद करता हूँ तो उनकी तो बहुत ही देखता हूँ।
कौन सी डॉक्यूमेंट्री देख रहे हैं आप? कौन सी पसंद? वो तो आप वीपीएन लगा के देखते हैं ना, वो वाली एनिमल किंगडम।
तो <laughs> नहीं नहीं असली जानवरों की <laughs> हाँ वो नहीं, जानवरों वाली हरकतें करने वाली नहीं।
अच्छा अच्छा अच्छा, वो वाली भी देख रहे हैं आप। अच्छा तौबा तौबा तौबा।
हाँ तो वो वो देखता हूँ काफ़ी मज़े की, उसमें मुख्तलिफ़ कॉन्सेप्ट ये वो चीज़ें या वीडियोज़ देखता रहता हूँ मुख्तलिफ़।
आपने अंदाज़ अपना अपना देखिए, आपकी तो वो फेवरेट मूवी होनी चाहिए क्योंकि वो मेरी फेवरेट, I think अंदाज़ अपना अपना is the funniest Bollywood movie that's ever been made.
लेकिन जी बिल्कुल देखिए। अच्छा वो यार अच्छी है।
वो वाकई
बॉलीवुड में ह्यूमर मुझे लगता है नहीं है, है ना?
नहीं है। दो तो funny मूवी है, एक हेरा फेरी, एक अंदाज़ अपना अपना।
नहीं वो अच्छा है, वो सिचुएशनल comedy मतलब वो अपना अच्छे मोमो वाला उसमें भी अच्छी आ रही है। लेकिन वैसे मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ कि अब वो उनके Stand-up comedians जो हैं उनके बारे में बड़ा बोलते हैं अक्सर लोग कि यार वो कितना अच्छा करते हैं। मुझे ज़ाती तौर पे ऐसा नहीं है कि मैं कश्मीरी हूँ और नफ़रत में बोल रहा हूँ, ये वजह नहीं है, लेकिन ये है कि मुझे लगता है उधर वो नहीं है, ह्यूमर नहीं है, हमारे यहाँ ज़्यादा बेहतर है
सब वो बहुत अच्छे हैं mustafa भाई। आप जो है ना, आप बहुत ही आगे हैं।
प्रोजेक्ट। या तो
आप देखें, नहीं आप वसीम akram हैं और आप कह रहे हैं ज़हीर khan की बॉलिंग अच्छी नहीं है।
मैं आपको कहने वाला था वैसे बाय the way उस टाइम
नहीं, ज़हीर khan बहुत अच्छा बॉलर है, लेकिन आप वसीम akram हैं तो आप अपनी नज़र से देख रहे हैं।
यार
Indian comics are very very good, very very good.
नहीं नहीं अच्छे हैं वो, मैं ये नहीं कह रहा, मैं कंपैरेटिवली अगर बोलूँ ना पाकिस्तानियों से तब मैं बोलता हूँ।
आप वसीम akram हैं, आशीष नेहरा ने विकटें ली हैं, लेकिन वसीम akram को तो चूतिया लगेगा ना, तो आप उस
मैं ये बोल रहा हूँ, <clears throat> मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे आप आप हैं, अब्दुल्ला है, आ, हाँ, और क्या नाम है tabish है, ये यार बहुत अच्छे मतलब सही अच्छा प्यारा ज़बरदस्त ह्यूमर है कि आपको हंसने में मजबूर कर देंगे, यही पर्पज़ है और क्या है।
अली अब्दुल्ला
बाकी जो है वो उनके यहाँ शायद वो एक आध देखा मैंने वो सरदार भाई अच्छे थे बाकी वो मुझे इतने नहीं लगे।
नहीं नहीं mustafa भाई मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
सख्त लौंडा अब वो कहते हैं हर जगह सख्त लौंडा ये कोई अच्छी बात इसमें तो हंसी नहीं आ रही कि तेरा भाई सख्त लौंडा।
zakir khan अच्छा है। mustafa भाई वो समझने की ज़रूरत है वो वो Zakir Khan is very good.
सख्त।
Abhishek Upmanyu बहुत अच्छा है बासी बहुत अच्छा है करुणेश तलवार है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा। अच्छा।
So there are lot of really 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 good Indian comic stand up जो मटीरियल लिखने वाली बात है ना आई
के हवाले से हाँ। बाकी फिल्म में तो ज़ाहिर है वो सिचुएशन ऐसी होती है वो आपको मज़ा ही आ रहा था अच्छा ही लगा।
वो फिल्म का ये है कि वो लोग उस पुराने उसमें फंसे हुए हैं अब उसके रूट्स में जाना पड़ेगा बट पारसी थिएटर कंपनीज जो होती थी ना वो उन्होंने क्या किया था उन्होंने नौटंकी का जो स्टाइल है ना जो फोक फॉर्म है नॉर्थ india का उसको लेकर शेक्सपियरियन स्ट्रक्चर में डाल दिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये जो सुनने वाले हैं वो परेशान हो जाएंगे कि शेक्सपियर और बॉलीवुड का क्या रिलेशन है।
हम्म।
बहुत रिलेशन है। जो सीन सीन्स का स्ट्रक्चर है वो शेक्सपियर से आता है और वो जब आपने इंडियन फोक फॉर्म्स में इनकॉर्पोरेट किया तो पारसी थिएटर कंपनीज क्योंकि कमर्शियल थिएटर कंपनीज थी तो वो टिकट बेचने के लिए शोज़ करते थे।
हम्म। ठीक है।
उसमें वो डिवोशनल और वो सारा कोई एलिमेंट नहीं था। तो उसमें दो चीज़ें करनी थी उनको एक comedy डालनी थी दूसरी जो है वो औरतें डालनी थी लेडीज़ और लेडीज़ भी कौन?
हम्म। लेडीज़। <laughs> हाँ।
गोरी।
सही।
ठीक है मैरी फेंटन नाम की एक खातून थी वो आई उस हाँ।
ये तो नाम से ही टाइट लग रही है।
<laughs> वो नाराज़ हो गए जो जो पारसी मर्द थे जो औरतें प्ले करते थे वो सड़ गए कि आप तो असल औरत ले आए हैं हमारे थिएटर में हम करना छोड़ देंगे।
हम्म। अच्छा।
सो वहाँ से बॉलीवुड की काफ़ी इंस्पिरेशन आई। तो शुरू शुरू में भी आप वो जो जॉनी लिवर सीन्स देखते हैं ना वो ऑलमोस्ट डिटैच्ड हैं।
हम्म। अच्छा।
आपने देखा कि मूवी चल रही है एक लव मूवी फिर वो सड़क पे कौवा बिरयानी खा रहे हैं जिसका मूवी से कोई ताल्लुक नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो एक comedy देखी आपने वापस आप उस पर आ गए। तो ये वहाँ से उनका पूरा स्ट्रक्चर चलता हुआ आ रहा है इन मेनी वेज बिल्कुल।
हम्म। मसाला।
सो वो इस तरह से उनकी सिचुएशनल comedy डेवलप नहीं हुई जो अंदाज़ अपना अपना या हेरा फेरी में फिर भी नज़र आ जाती है आपको situation funny otherwise they rely on कि जॉनी लिवर आ जाए राजपाल यादव आ जाए but the movie itself is not funny.
हम्म।
अंग्रेज़ी बहुत एयरप्लेन देखी है आपने?
नहीं यार।
एयरप्लेन बहुत funny मूवी है।
मैंने आखिरी मसाया देखी थी वो नेटफ्लिक्स पे। बड़ी अच्छी लगी।
तो सीरीज़ है ना
हाँ वो बड़ी अच्छी लगी मुझे। असल में शायद मैं <laughs> मुझे जो है ना वो ये वाला सेंस भी नहीं है मेरा।
वो जो एक्टर है जो मसाया करता है
अच्छी चीज़ है। नहीं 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 वो एक वो सीज़न था वो बेसिकली।
वो जो सी जो मेन लीड है उसमें जो प्ले कर रहा है वो वो आपको ऐसे नहीं लगता राबी सेंटर में कुर्ते बेचते उसकी शक्ल ऐसी है कि वो <laughs> वकार ज़का भी है वो।
हाँ हाँ। हाँ उसके बारे में मैंने देखा था वो वो सीरियल। <laughs> वकार ज़का भी था वकार ज़का भी था वो <laughs> है ना?
हाँ वकार ज़का कल टेंशन हो जाए।
तो क्या वो अच्छा था यार मज़े का था वो।
सही था।
<laughs> उसके अलावा मैंने एक और देखी थी आ, अभी रिसेंटली बड़ी मज़े की थी क्या नाम था उसका?
मिस्टर नोबडी, वो मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत कॉन्सेप्चुअल थी, एक बड़ी मज़े की फ़िल्म थी।
नहीं, मैंने देखी।
मेरे दोस्त एक ने रिकमेंड की थी, वो इसी तरह की टेढ़ी फिल्में देखता है वो। एक उसने एक रशियन मुझे बताई थी, उसका नाम भी मेरे जहन से निकल रहा है, वो भी बहुत अच्छी थी।
मैं नंबर भेजता हूँ उसका।
नहीं बहुत अच्छी फिल्म थी, यकीन करें आप।
अच्छा फिल्म थी,
उसमें लंबे लंबे शॉट्स थे और मतलब वो वही थी कि दो अनवाह जो हैं <laughs> वो आपस में कितना गैप होता है उसमें, मतलब एक की डायमेंशन दूसरी है, दूसरे की दूसरी है, तो वो आपस में कम्युनिकेशन किस तरह हो सकती है या नहीं हो सकती। लाइफ के ऊपर थी, डेथ के ऊपर थी, वो बड़ी मज़े की फिल्म थी रशियन, और काफ़ी लंबी फिल्म थी जिसको बाद में हॉलीवुड में भी कॉपी किया गया। और वो देखी, वो बड़ी मज़े की थी, उसका नाम अभी मेरे जहन में नहीं आ रहा। तो वो मुझे इस तरह की फ़िल्में रेफ़र करता रहता है, मैं देखता रहता हूँ। एक वो देखी थी मैंने man on a man on earth, वो बहुत अच्छी थी, मज़े की थी यार, वो बहुत मज़े की थी।
हेवी फिल्में देख रहे हैं आप,
इस तरह की मुझे पसंद आती हैं। ये जो बॉलीवुड जो है ना, इसमें जो फ़ॉरेन गाना और ये प्यार से निकल नहीं रही है, मोहब्बत से।
इसलिए आपको पीके पसंद है, because love is a waste of time.
और यार ये क्या मतलब, ठीक है उसको आप फिल्म के अंदर एक सानवी तौर पे रखें, लेकिन जो मतलब इतने दुनिया में सब्जेक्ट हैं, अब चेंज हो रही है यार, अब ये बहुत हो गया, अब ये लव स्टोरी से निकलना चाहिए यार, too much.
मैं तो सब enjoy, I enjoy everything, so I will enjoy Gangs of Wasseypur, but I will also enjoy Kuch Kuch Hota Hai, I will enjoy it.
वो अच्छी थी। हाँ वो मैं कह रहा हूँ वो उस वक्त का टाइम था ना।
अच्छा, मैंने रिसेंटली देखी आर आर आर, आपने देखी?
नहीं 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 नहीं।
साउथ इंडियन मूवी है, जहन फट जाएगा आपका।
अच्छा।
It's such a spectacle movie, गाने भी हैं, रियलिस्ट, कोई रियलिज्म नहीं है, ओवर द टॉप है सब कुछ।
हम्म हम्म ठीक है।
What a movie, what a like event. So वो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि ज़रूरी नहीं है हर मूवी रियलिस्टिक हो, स्मॉल हो।
हम्म नहीं ना हो रियलिस्टिक, मैं कह रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट्स बहुत हैं प्यार के अलावा भी, प्यार के।
वो टाइगर, टाइगर से लड़ रहा है, लेकिन सर,
अच्छा वो टाइगर से ये इसकी स्टोरी सुनी है मैंने।
सर वो ब्रिटिश, और उसमें आइडियाज़ बहुत डीप हैं कॉलोनाइजेशन के और ब्रिटिश।
अच्छा अच्छा,
I loved that movie. I was like ये, ये भी एक तरीके बिल्कुल देखें और टीवी शीवी पे लगा कर देखें, because it's, it's, it's an epic.
सही सही, ये ज़रूर देखेंगे यार, ज़रूर देखेंगे। अच्छा यार मैं तो इस पे देखता हूँ।
इस पे ना देखें आर आर आर, नहीं नहीं नहीं, बड़ी बड़ी स्क्रीन आ जाए इधर देख लेंगे, हाँ टीवी लगी हुई है अभी चलाते हैं हम, उसके बाद आपकी लंबे शॉट वाली रशियन भी,
हाँ हाँ बिल्कुल ज़रूर ज़रूर देखेंगे। अच्छा हमारे भी एक एक हाँ, ये एक और मसला ये भी है कि हमारे यहाँ जो फिल्में बन रही हैं वो उनका भी रेफरेंस पॉइंट वही होता है। मतलब मुझे इतने लोगों ने बोला कि यार फिल्म लिखनी है यार, वो हेरा फेरी जो फिल्म है ना वैसी, तो वो जो है ना मैं बड़ा वो हो जाता हूँ कि यार कुछ नई चीज़ भी कर लो, वो तो हो गई ना, अच्छी की है उन्होंने, <laughs> इंडिया ने अच्छी नहीं बनाई क्या?
बट हमने छाप ली, हमने भी बना दी है ना। जैसे हैव यू सीन कोई फहद mustafa की मूवी है which is very close to Hera Pheri, जावेद शेख, जावेद शेख, फहद mustafa
अच्छा वो ये ये फार्मूला है ना, वो सारे
एंड एक और कोई लड़का है।
कोई तो एक, एक चीज़ होगी ना हमारी अपनी भी पाकिस्तानियों की।
मुझे ये प्रॉब्लम नहीं है कि वो वो मैं कह रहा हूँ उनको छापने का फजूल इसलिए है क्योंकि वो ज़्यादा अच्छी कर चुके हैं ना तो अब आपके दोबारा बनाना चाह रहे हैं वैसी।
बट फ़हद mustafa कह रहे हैं कि अभी उसकी मूवी छापी है अक्षय कुमार ने जिसमें उसमें चार बहनें हैं उनकी शादियाँ करानी है।
अच्छा।
वो फ़िज़ा की मूवी थी फ़िल्म वालों वाले की।
अच्छा।
सो वो भी छा उन्होंने कितने गाने छापे हमारे यार।
गाने छापे हैं बिल्कुल।
उसने तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त को आइटम सॉन्ग करवा दिए। हम कवाली गाते थे यार देखें।
देखें यार। हाँ। और और बहुत सारे हैं पुराने काफ़ी गाने हैं जो बिल्कुल छापे हैं।
बहुत छापे उन्होंने। उमर शरीफ तो कहते थे कि मुन्नी बदनाम हुई मैंने लिखा है।
अच्छा।
हाँ हाँ वो कहते थे कि लड़का बदनाम हुआ तेरे लिए मैंने गाना लिखा था। इन्होंने उसको मुन्नी बदनाम मुन्नी बदनाम होके छाप दिया।
और मुन्नी कर दी। अच्छा। वो भी अभी वो आमिर खान वाली जो आई है उसके ऊपर भी ये हो रहा है कि वो भी कोई हॉलीवुड की
नहीं वो तो वो है रीमेक है। वो तो ऑफिशियल रीमेक है। फॉरेस्ट फॉरेस्ट गंप की ना लाल सिंह चड्ढा हाँ।
हिंदी में। अच्छा हिंदी में। छापा नहीं है वो यानी कि।
एज वो राइट्स लेकर सही तरीके से।
ओके जो प्रॉपर तरीका है।
हाँ या सो छापा उसको नहीं कहेंगे रीमेक फैंसी कर दिया उन्होंने।
ओ सही सही सही। हाँ सही। नहीं उसकी उसकी टीम अच्छी है वो बेहतर कॉन्सेप्ट होते हैं वैसे आमिर खान के।
रंग दे बसंती इज़ प्रॉब्ली आपने देखी है?
हम्म, बिल्कुल देखी है बहुत अच्छी है।
वो that's a phenomenal movie I think अगर आप एक
वो इवन बच्चे वाली बहुत अच्छी थी यार तारे ज़मीन पे।
तारे ज़मीं पर बट अगर आपने किसी को दिखानी है ना कि आप बॉलीवुड भी है बट अच्छे तरीके से हुआ हुआ है डीप भी है I think Rang De Basanti is the perfect movie for that because it has songs it has love it has all those things but it also has all the good things.
हम्म। हम्म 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 hmm.
Rang De Basanti is a very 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 good movie.
बेहतरीन।
बहुत बेहतरीन मूवी है और मूवियाँ देखते हैं हम। और इसी तरह प्यार मोहब्बत में मूवियाँ देखते हुए बातें करते हुए रातें गुजारें दिन गुजारें गालियाँ मत दें प्यार दें। और अगर मुझे बिल्कुल
हाँ एक दूसरे से प्यार करें। अगर प्यार नहीं देंगे तो हमें दें प्यार आप।
जिससे प्यार करना है करें।
हाँ।
भले Mustafa Chaudhary भाई की हटती है आप करें।
<laughs> अबे I love you से निकल नहीं रही है कौम यार ये कोई तरीका है यार।
आप करें मोहब्बत करें। बस ही देखें यार लव सॉन्ग चला रहे हैं। दुनिया में क्या क्या हो रहा है ये देखें हम टीवी देख रहे हैं।
हम्म। यार ये देखो यार हर घर में मसला चल रहा है जो चैनल खोलो हर घर में मसला चल रहा है तलाक के करीब पहुंच चुके हैं।
हम टीवी के ड्रामों में।
इस वक्त देख लें आप इस वक्त कोई भी जो देख रहे हैं ना अभी टीवी लगाए ना आ रहा हुआ फिर देखना।
ये तो
पता नहीं शफीक ने खाना भी खाया होगा कि नहीं भाई शफीक अल्लाह खा लेगा। <laughs>
मेरे ख्याल से ये इसी पे रहें क्योंकि ये जब नए आइडियाज़ देते हैं तो फिर वो फ़िज़ा शिज़ा हो जाता है।
हो यस।
हमारे यहाँ तो कभी ये कन्फ्यूजन नहीं हुई यार। इनके घरों में ही चल रहे हैं ये मसले। सो खुश रहें। और अगर गालियाँ देनी है mustafa भाई को इनका ट्विटर हैंडल है at the rate I M R A N K H A N P T I. जितनी गालियाँ देनी है देते खोल के खोल के रुकना नहीं है।
बहुत आला। हाँ खुल के खुल के खुल हाँ।
टाइगरों जान दो। Thank you sir, thank you, अल्लाह हाफ़िज़।
Thank you ji, thank you, अल्लाह हाफ़िज़।
अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको ये podcast पसंद आया है तो प्लीज़ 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 जिस भी इदारे को आप ट्रस्ट करते हैं डोनेट करें, लोगों की हेल्प करें। Just to give you an idea कि हम जो सेलिब्रेट कर रहे हैं कि आईएमएफ से पैसे आए हैं तो Pakistan डिफ़ॉल्ट से बच गया है, that is 1.17 billion dollars. और अर्ली एस्टिमेट्स जो हैं फ्लड लॉस के वो 15 बिलियन डॉलर्स हैं। तो I don't know how Pakistan will recover from this, but it will take a long while and everything that you do will help. आज जो इदारा हम हाईलाइट करना चाहते हैं वो ऑरेंज ट्री फाउंडेशन है। मैंने ख़ुद कराची में उनका काम देखा है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत सालों से काम कर रहे हैं। They are trying to make ration bags जो सिंध और बलूचिस्तान में फ्लड अफेक्टीज़ को जाएगा। साढ़े चार हज़ार हर राशन बैग की कीमत है और उनका एम अभी फ़िलहाल दस हज़ार राशन बैग्स है। अगर आप उनकी मदद कर सकते हैं तो अकाउंट नंबर और उनकी डिटेल्स हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। Please help and as always thank you for listening.